हाँ दोस्तों, कैसे हो? तो आज Physics Punch नंबर 16 बाई 20, 20 पंच हमने फिजिक्स के बनाए। ये हमारा 16वां पंच है और ये आखिरी शूट हो रहा आज। 17, 18, 19, 20 पहले आपके पास पहुंच चुके हैं दोस्तों। आज 14 जुलाई को हम इस शूटिंग कर रहे हैं और आज, आज ये पंच का समापन है, यज्ञ की आखिरी आहुति है। ठीक है डियर, इसमें Topic है आपका ईएमआई और एसी। ईएमआई और एसी अपने आप में एवरेज ढाई क्वेश्चन मानते हैं। एवरेज का मतलब दो भी आ सकते हैं, तीन भी आ सकते हैं, पर एग्जाम में यहां से क्वेश्चन निश्चित आता है। बात शुरू करें। ओके डियर, तो आपका पहला क्वेश्चन है, स्पष्ट कहता है a conducting circular loop is placed in a uniform magnetic field plane perpendicular to the magnetic field. The radius of the loop starts shrinking at 2 mm millimeter per second. The induced EMF in the radius is 2 centimeter. देखो डियर, इसको शुरू करने से पहले खाली करें पेज को, मैं आपको एक सिंपल सा बताता हूं। देखो दोस्तों कॉन्सेप्ट क्या है। एक्चुअल में ये स्टार्ट होता खेल यहां से, phi equal to B A cos theta. B वहां मैग्नेटिक फील्ड की इंटेंसिटी है, ए एरिया है और थीटा एंगल है। पर एक बात याद रखना, एंगल हमेशा कहां से नापा जाता है। देखो दोस्तों, ये कोई एरिया है, एरिया एक वेक्टर क्वांटिटी है, ये इसके परपेंडिकुलर लाइन है, ये इसकी डायरेक्शन है, इस सदिश की डायरेक्शन है। एंगल हमेशा इसके साथ मेजर किया जाता है, ना कि इसके साथ। तो मेरी भाषा में कहूं कि कोण हमेशा तल पे खींचे गए लंब के साथ नापा जाता है। Angle measured with always perpendicular line to which surface. ठीक है, वो थीटा हो गया। अब यहां माना कि उसमें लूप एन हो जाए तो इसको अपन ऐसे भी कह सकते हैं, phi equal to N B A cos theta. Okay, फिर लेंज का नियम क्या कहता है हम सब जानते हैं, E equal to minus N D phi by D T. Minus का साइन आप जानते हो, ये उस कारण का विरोध करता है जिस कारण से पैदा होता है। मेरी भाषा में कहूं, ये वो बेटा है जो अपने बाप को मारने की कोशिश करता है, जिससे पैदा होता है उसी का विरोध करता है। इस Topic को शुरू करने से पहले दो बात सुन लो। ये जिससे पैदा होता है उसी का विरोध करता है, इसका मूल फंडा है, इसकी आदत है नेगेटिविटी, इसकी आदत विरोध करना। एक फंडा है मेरा, चढ़ता है तो चढ़ने मत दो, गिरता है तो गिरने मत दो, बढ़ता है तो बढ़ने मत दो, घटता है तो घटने मत दो, दूर जाता है तो दूर मत जाने दो, पास आता है तो पास मत आने दो। बस इतना फंडा है इसका, यानी जो है उसका उल्टा करना है इसको। ठीक है डियर, तो E equal to minus N D phi by D T. अब अपन यहां एक बात देखें, इसकी वैल्यू पुट करें तो एन को बाहर निकाल लें, ये आपका d by D T, what is phi? Phi है बी ए कोस थीटा। अब देखो दोस्तों, बी चेंज करके भी आप ई पैदा कर सकते हो, ए चेंज करके भी आप ई पैदा कर सकते हो, और थीटा यानी उसकी पोजीशन चेंज करके भी आप ई डेवलप कर सकते हो। यानी कहीं बी बदलेगा, कहीं ए बदलेगा और कहीं थीटा मतलब उस कुंडली की पोजीशन बदलेगी, लोकेशन बदलेगी। कोई परिवर्तन, जो चीज परिवर्तनशील है उसको आप अंदर रख लो और कांस्टेंट को बाहर निकाल लो। क्लियर? मैं इसको मिटा देता हूं, यहां पे बात प्ले पड़ी। अब दोस्तों आप अपने क्वेश्चन में आ जाओ। अगला साफ साफ कह रहा है भैया इसकी लूप की जो त्रिज्या है वो दो मिलीमीटर पर सेकंड की दर से घट रही है। तो डियर इसका फॉर्मूला होगा माइनस एन बी को बाहर निकालो। अच्छा थीटा यहां नाइंटी है, सॉरी कोस थीटा यहां पर जीरो है, तो जीरो में कोस नाइंटी क्या हो जाएगा एक। जीरो कैसे है सुनो, अगला साफ कहते हैं कुंडली को इस प्रकार रखा गया चुंबकीय क्षेत्र की दिशा के लंबवत, कुंडली चुंबकीय तल की दिशा के लंबवत, प्लेन के परपेंडिकुलर, इसके पैरेलल। थीटा क्या हो गया जीरो। ध्यान सुनना एक मिनट, इंग्लिश पढ़ ले साहब कहता है it's plane perpendicular to the magnetic field, perpendicular to the ये है, और ये किसकी डायरेक्शन है एरिया की, दोनों क्या हो गए पैरेलल। थीटा क्या हो गया जीरो, इसलिए कोस जीरो का मान क्या कर दूं एक। तो भाई क्या लिखा था मैंने, चलो याद फिर याद दिला दूं, minus N D by D T B A cos theta. Theta क्या बन गया यहां पर एक, बी क्या है कांस्टेंट। अगला क्या बदल रहा दोस्तों एरिया, तो D A by D T. Area, area अपन जानते हैं लूप है, तो लूप का एरिया दोस्तों क्या होता है पाई आर स्क्वायर, कहने की बात ही नहीं है। तो पाई फिर कांस्टेंट है, उसको फिर बाहर निकाल लेंगे। ए इधर देख E equal to minus N B pi फिर बाहर निकाल, ये तेरा D R square by D T. बोल हाँ या ना, ठीक है, पेज खाली कर ले भैया, ले आगे बढ़ूं तेरे लिए। तो दोस्तों इसको पूरा मिटा दूं मैं तेरे लिए, E E equal to minus N B pi D R square by D T. बस एन है नहीं, लूप एक है, तो एन खत्म हो जाएगा, यहां नंबर ऑफ लूप नहीं दिया इसने। तो dear E equal to minus B pi D R square by D T. दोस्तों आर स्क्वायर को आप डिफ्रेंशिएट करो तो क्या आएगा टू आर, बट किसके सापेक्ष किया आपने टी के सापेक्ष, तो क्या बन जाएगा D R by D T. Two R तो आएगा आएगा, बट क्या लिखना पड़ेगा डी आर। वो सुन लो भाई बच्चा मेडिकल वालों, आप कहोगे साहब आर स्क्वायर का डिफरेंट टू आर होना चाहिए, वो तो कब होगा जब अक्ष का आर के सापेक्ष अवकलन किया जाए। यहां हम आर को टी के सापेक्ष करें डिफरेंशिएट, तो देखो ये जो है ना ये आर स्क्वायर, इसका तो हो गया टू आर, बट किसके रेस्पेक्ट में टी के रेस्पेक्ट में, बस। तो E equal to minus pi B two R D R by D T, ये आपका फॉर्मूला बन गया। अब इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं, आ जाओ क्वेश्चन में आ जाओ एक बार लो। तो दोस्तों मैं इसको मिटा दूं, अपने दोबारा लिख लेंगे। अगला साहब कहता है, ये देखो ये रहा दो मिलीमीटर पर सेकेंड, ये क्या है D R by D T. बस सुंदर बात, मिलीमीटर है ना, उसको चेंज कर दो, दो की पावर माइनस तीन मीटर पर सेकेंड।
जानते क्लास, दो एम एम पर से दर से घट रही है, घट रही है तो चिन्ह किसका आएगा, माइनस का, तो बाहर जो माइनस था वो क्या बन जाएगा, पॉजिटिव। ओके डियर, बी का मान क्या है, पॉइंट जीरो चार, लूप की कुल रेडियस क्या है, दो सेंटीमीटर, बस हो गया, मिटा दूं उसको मैं, ए आजा, ई भूल गया क्या, माइनस था, पाई था, बी था, टू आर था, D R by D T था। मेरा पहले साफ सुन लो, मेरा मकसद केवल क्वेश्चन सोल्व करना नहीं है, हमने इसके आसपास की सारी बात लपेटी है। ओके डियर, तो देखो माइनस पाई, बी बोले तो पॉइंट जीरो चार, ए ये पॉइंट जीरो चार, टू आर बोले तो दो सेंटीमीटर, इसको मीटर में चेंज कर दो, दस की power minus two, D R by D T कितना है, टू एम एम माइनस, तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस, एक माइनस तो ये है, क्यों, देखो दोस्तों घट रही है, डिक्रीज हो रही है ना, तो कम होता है, multiply two multiply ten to power minus three, three क्यों, क्योंकि एम एम है। बस अब आप आ जाओ, लो डियर, ये काम करो, इसको नीचे कर लो, ये दस की पावर दो है, इसको और ऊपर ले जाओ तो माइनस दो होगा, ये माइनस तीन है, ये माइनस दो है, ये एक माइनस दो और आ गया, तो ये दोस्तों आपका क्या बन गया, ten to power minus seven. Pi को बाहर ले ले भैया, ले लिया पाई को बाहर। अब देखिए दो चार, चार दूनी आठ और आठ चौक बत्तीस, ये ले बत्तीस, ये तेरा क्या आ गया, वोल्ट आ गया, बत्तीस pi ten to power minus seven volt आ गया। अब ऐसा कोई आंसर ही नहीं है, पर आंसर देखिए रहा तीन पॉइंट दो ये रहा, तो देखो तीन पॉइंट दो पाई वी माइक्रो मतलब दस की घात माइनस छह, आजा इसको नीचे ले, ऊपर जाएगा दस की घात माइनस सात, तो आंसर क्या हो गया दोस्त, फर्स्ट हो गया। ध्यान दे class, E equal to minus N D phi by D two, पूरा याद करो, मैं समझा दिया, पूरा याद करवा दिया मैंने। Okay thank you. Question second simple है, लेंज का रूल किस पे होता है, कहने की बात ही नहीं, एनर्जी कंजर्वेशन, ऊर्जा संरक्षण। देखो दोस्तों दो चीज ध्यान सुनो, ये दो Topic हैं, एक है धारा से चुंबक पैदा होता है और एक चुंबक से धारा बनती है, सीधी सी बात है। एक में करंट से मैग्नेट पैदा होता है, एक में मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज करने से करंट, आपके जनरेटर में क्या होता है भाई, फ्लक्स परिवर्तन होता है, उसे करंट पैदा होती है। दूसरा करंट बहती है, उससे मैग्नेट बनता है, जिसका नाम क्या है, करंट कैरिंग लूप, धारावाहिक कुंडली होती है ना, जो नॉर्थ पोल साउथ पोल बनते हैं, जो किसकी भांति काम करती है, चुंबकीय। तो केवल एनर्जी का ट्रांसफर है, एक जगह चुंबकीय ऊर्जा कन्वर्ट है विद्युत ऊर्जा में, एक जगह विद्युत कन्वर्ट है चुंबकीय ऊर्जा में। एक मोटा मोटा सीधी सी बात यही है। तो दोस्तों किसका नियम हो गया, ऊर्जा संरक्षण हो गया। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन, वो लॉजिक, जिस कारण से पैदा है उसी कारण का विरोध करेगा। देखो ये नॉर्थ पोल है, इसके पास आएगा तो यहाँ फ्लक्स में चेंज होगा, फ्लक्स में चेंज होगा तो इंड्यूस्ड वोल्टेज होगा, लूप पूरा है तो इंड्यूस्ड करंट हो जाएगी। अब वो करंट इस तरह से होगी कि इसके पास आने का ही विरोध करेगी। पास कौन आ रहा है? नॉर्थ। तो नॉर्थ का विरोध कौन करेगा? नॉर्थ। इसलिए ऊपर से देखोगे तो क्या बनेगा? North pole. अगला क्या पूछता है? निकट लाया जाए तो रिंग में धारा क्या होगी? तो दोस्तों कॉमन सेंस की बात, नॉर्थ, नॉर्थ का मतलब वामावर्त। आंसर क्या हो गया आपका? थर्ड। Okay thank you. ये एक अच्छा प्रश्न है, ध्यान से बैठो भाई। तो वो पूरा प्रश्न पढ़ते हैं। वो कहता है हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल की कोयल है, पांच सौ लूप है, point one weber per metre square B है, उसके लंबवत है। चुंबकीय क्षेत्र को पॉइंट एक सेकंड में कम करके शून्य कर दिया गया। किसको? चुंबकीय क्षेत्र को। लड़के डीबी बाई डीटी जो है वो एक बट्टे पॉइंट एक है। साफ कह रहा देखा अगला, चुंबकीय क्षेत्र को पॉइंट एक सेकंड में कम करके शून्य कर दिया गया। ओके ओके ओके, कितने सेकंड में रहे? पॉइंट एक, हाँ पॉइंट एक है, पॉइंट एक से कहां तक आ गया? जीरो। तो पॉइंट एक से जीरो हुआ तो चेंज कितना हुआ? पॉइंट एक का। कितने समय में? पॉइंट एक सेकंड में। तो दोस्तों डीबी बाई डीटी क्या हो गया? एक। बस E equal to minus N D by D B A, ये ले। ओके डियर, तेरा माइनस बढ़ा दे, माइनस का मीनिंग इसमें कोई अच्छा मीनिंग है, है मीनिंग है, शून्य कर रहा है, कमी हो रही है, कमी का मतलब negative, negative negative positive. Okay N, N कितना डियर? पांच सौ। एरिया बाहर निकाल ले, कितना? Hundred centimetre square. Hundred centimetre square का मतलब है दोस्तों जहां सेंटीमीटर स्क्वायर हो उसको मीटर स्क्वायर में करना हो तो ten to power minus four. DB by D T क्या है? वन। बस ये एक दो तीन चार कैंसिल आउट हो गया दोस्तों, आंसर आ गया इसका पांच वोल्ट। ये लो सिंपल सा प्रश्न है, ध्यान दे क्लास, जल्दीबाजी नहीं। ये formula E equal to minus N D B A by D T. Minus है, सपोज को दोस्तों एक ऑब्जेक्ट है माइनस होता तो गड़बड़ आती ना। अगला साहब कह रहा है कि अगला माइनस एक सेकंड में एक पॉइंट एक से शून्य आ रहा है, कमी, कमी का मतलब नेगेटिव, इसलिए पॉजिटिव हो गया। ए फिक्स है, डीबी बाई डीटी पॉइंट एक से जीरो करने में पॉइंट एक सेकंड लगा, तो डीबी कितना है? पॉइंट एक। डीबी में कितना चेंज है? पॉइंट एक। कितने समय में? पॉइंट एक में एक हो गया वो, तो आपका आंसर आ गया। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पांच करने से पहले मैं आपको एक थोड़ी बता देता हूं, पेज खाली करें। देखो डियर, कहीं भी फ्लक्स परिवर्तन होता है तो फॉर्मूला आएगा E equal to N D phi by D T. Flux change के कारण प्रेरित विद्युत वाहक बल होता है, इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है। अब माना कि लूप पूरा है, लूप पूरा है तो आप जानते हो दोस्तों E equal to I R, तो I equal to क्या हो जाएगा? E अपॉन आर. इसका नाम है इंड्यूस्ड करंट। तो E कितना है वो तेरे सामने रहा, N D phi by D T. तो दोस्तों ये तेरा आर तो नीचे रहेगा रहेगा, ये तेरा डी टी, मिटा दो उसको हम एक बार, ये तेरा आर, बोल हाँ या ना। तो I इक्वल टू क्या हो गया, minus N d phi by d t. This is induced voltage, this is induced current. पर एक बहुत प्यारा शब्द है व्हाट्स इंड्यूस्ड चार्ज, प्रेरित आवेश क्या है। तो दोस्तों उसका फॉर्मूला होता है I equal to d Q by d T. आजा भैया, तो तेरे सामने सामने दोस्तों what is d Q, d Q equal to I multiply d T. तो दोस्तों d Q equal to what is I, ये तेरा आई रहा, N d phi by R d T, d T से डिवाइड करेंगे ये डी टी कैसा हो जाएगा, ये बचेगा minus N d phi by R. दोस्तों कलर चेंज कर लूं, ये फॉर्मूला है ई का, ये फॉर्मूला है आई का, और ये फॉर्मूला है दोस्तों क्यू का। एक बात ध्यान देना रहे, फ्लक्स चेंज धीरे या तेज होता है, धीरे होने का मतलब टी ज्यादा है तो ई कम होता है, फ्लक्स चेंज तेज से होता है तो टी कम है तो आई ज्यादा है। लेकिन दोस्तों इंड्यूस्ड चार्ज में धीरे या तेज फ्लक्स के चेंज होने का कोई फर्क है नहीं पड़ता है। बहुत बड़ा क्वेश्चन है, यानी induced voltage, induced current flux परिवर्तन की रेट पे डिपेंड करते हैं, बट इंड्यूस्ड चार्ज है वो रेट, रेट यानी दर, धीरे हो रहा है या तेज हो रहा है, इससे प्रभावित नहीं होता है। इस क्लास का थ्योरी का बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। ओके, थैंक यू। अब हम आते हैं दोस्तों क्वेश्चन पे, ठीक है, आ जाओ। अब क्वेश्चन क्या कहता है कि 400 ओम प्रतिरोध की कुंडली को चुंबक के क्षेत्र रखा, कुंडली से संबंध चुंबक के फ्लक्स ये है, तो टी सेकंड पे कुंडली में करंट कितनी। आ जा भैया, तेरे सामने सामने E equal to minus N d phi by d T. तुझे अगला क्या पूछता है, करंट पूछता है ना, तो आजा करंट ले ले, E equal to minus N R d phi by d T. बोल हाँ या ना, आजा। तो सबसे पहले डी फाई निकाल, तो d phi by d T कितना हो गया रे, इसका अवकलन कर ले, ये टी स्क्वायर है तो कितना हो गया डियर, सौ टी हो गया। बोल हाँ ना, करूंगा ना, पचास दो नीचे आ जाएगा, सौ टी हो गया। और टी कितने सेकंड पर है, दो सेकंड पे, तो इसकी वैल्यू पुट कर दो दोस्तों। तो d phi by d T second दो जैसे पुट करोगे ये क्या बन गया, दो सौ बन गया। बोल हाँ या ना, ठीक है डियर, कोई दिक्कत नहीं। अब आ जा माइनस एन, एन बोले तो, एन बोले तो कुछ नहीं कहता अगला, इसका मतलब क्या कर दो, एक कर दो। D phi by d T कितना है, दो सौ है, आर कितना डियर, चार सौ है, तो इसका आंसर क्या हो गया, एक बट्टा दो। एक बट्टा दो का मतलब क्या होता है, पॉइंट पांच एम्पीयर। बोल हाँ या ना। तो डियर ध्यान से बैठे के बाद अगले ने, मैंने पूरी बात, मैं एन लिखा भाई, मैं पूरी पूरी बात लिखूंगा, एन कोई बात नहीं, लूप एक है छोड़ दो। अगला साफ कहता फ्लक्स की वैल्यू दी, इसको आपको मन देखो ऐसे डिफ्रेंशिएट कर दिया, ये तो जानते हो ना यार, पचास टी स्क्वायर को अवकलन करें तो दो नीचे आ जाएगा, सौ टी हो जाएगा, चार का अवकलन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये सारी वैल्यू तेरे सामने आ गई। ओके थैंक यू दोस्तों। यूं कहूं तो ये एक मेरा प्रिय प्रश्न है, और मेरा प्रिय प्रश्न है दोस्तों, ये एग्जाम का बहुत बड़ा क्वेश्चन है।
जरा ध्यान से बैठ जाओ, आप एक चीज सोचो, इसको भूल जाओ आप। एक लोलक है, एक पेंडुलम है, देखो यहां है, यहां गया, वापस यहां आया, फिर यहां गया, फिर वापस यहां आया। इसको बोलते हैं एक ऑक्सीलेशन। एक ऑक्सीलेशन में ये दो बार मिनिमम हुआ, दो बार मैक्सिमम हुआ। एक दोलन में ये दो बार घटा और दो बार बढ़ा। अगला एक सेकंड में पूछे तो इसको एक बटा दो कर दो फिर, क्योंकि F equal to one by T होता है। एक सेकंड में कौन होगा, कितनी बार घटना घटी, तो दोस्तों वन बाई टू कर देंगे। ऐसे कुंडली की बात है, ध्यान चाहूं मैं, माना इधर नॉर्थ पोल है, यहां सब ये कोयल देखो, ये कोयल यहां है, फिर नब्बे पे आएगी, वन एट्टी पे आएगी, टू सेवेंटी पे आएगी, थ्री सिक्सटी पे आएगी, दो बार मिनिमम पे आएगी, दो बार मैक्सिमम पे आएगी। देखा जाए तो दोस्तों इसको साइन कर्व कहते हैं अपने, ये मोटी बात ये लिए है, साइन कर्व बन गया। तो इसको बोलते हैं दोस्तों एक घटना, मेरी भाषा में इसको बोलता हूं मैं एक घटना, वन ऑक्सीलेशन। इसमें लगा समय जो है वो टाइम पीरियड है। ये फ्रीक्वेंसी का उल्टा होता है। बहुत से लोगों को फ्रीक्वेंसी पता नहीं होता क्या है फ्रीक्वेंसी। कोई घटना एक सेकंड में जितनी बार घट जाती है इट कॉल्ड फ्रीक्वेंसी। कोई घटना, जैसे मैं एक सेकंड में चार ताली बजा दूं तो मेरी फ्रीक्वेंसी कितनी है, चार, क्योंकि एक सेकंड में चार बार मैं तालियां बजा चुका हूं। एक पेंडुलम एक सेकंड में दस बार हिल जाए, पूरा कर लो ऑक्सीलेशन, तो उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है, दस। फ्रीक्वेंसी दस है तो टाइम पीरियड क्या हो गया, एक बटा दस। बस साफ कहता है जब एक तार का लूप चुंबकीय घूर्णन करता है तो इंड्यूस्ड विद्युत वाहक बल की दिशा प्रत्येक में एक बार बदल जाती है, प्रत्येक आधे चक्कर में। क्यों? एक चक्कर में तो दो बार बदलती है, तो एक बार तो आधे चक्कर में। देखो देखो यहां से देखो ऊपर जा रहा था, नीचे आ गया ना, नीचे जा रहा था, ऊपर आ गया। तो दोस्तों याद करो, एसएचएम याद करो, जब कोई पेंडुलम एसएचएम करता है तो एक ऑक्सीलेशन में दो बार गतिज अधिकतम होती है। भूल गए क्या? दो बार स्थिति अधिकतम होती है, याद है क्या? दो बार गतिज ऊर्जा अधिकतम, काइनेटिक एनर्जी अधिकतम होती है, दो बार पोटेंशियल अधिकतम होती है। वही चीज है, ये एसी में काम आता है, ये एसएचएम में काम आएगा और ये वेव में काम आता है। यहाँ एक बार फिर सुन लो, एक सेकंड में कोई घटना जितनी बार घट जाती है उसे फ्रीक्वेंसी कहते हैं, और एक घटना में लगा समय टाइम पीरियड कहलाता है, जो एक दूसरे के इनवर्स होते हैं। हम जानते हैं T equal to one by F. Okay, thank you. सातवां क्वेश्चन प्योर थ्योरी पे डिपेंड करता है भैया, तो स्पष्ट सुनो। A circular wire of radius R rotate about its own axis with angular speed. दोस्तों बहुत प्यारी चीज है, देखो ये एक ध्यान देना, ये नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है, यहां कोई फील्ड है। दोस्तों यदि कोई कुंडली ऐसे घूमे तो क्या है, कुछ नहीं है। अरे फ्लक्स चेंज तो ऐसे होगा, ऐसे घूमने से कोई फ्लक्स चेंज नहीं होगा। जब कोई फ्लक्स चेंज नहीं है तो भाई इंडक्शन नहीं है, सीधी सी बात है। तो इसका दोस्तों आंसर क्या हो गया, जीरो। एग्जाम के पॉइंट से Best क्वेश्चन है। अगला साहब कहते हैं देखो ओवन एक्स, ओवन एक्स का मतलब अपने एक्स में घूम रही है, ऐसे नहीं घूम रही है। इसको बोलते हैं विथ रिस्पेक्ट डायमीटर, इसको बोलते हैं व्यास के सापेक्ष घूमना, इसको बोलते हैं खुद की अक्ष के प्रति घूमना। बहुत प्यारा क्वेश्चन है थ्योरी का। Thank you. Question number आठ दोस्तों, आठ भी वही सेम क्वेश्चन है कि कहीं भी कोई फ्लक्स में चेंज होता है तो उसके सिरों पे इंड्यूस्ड जो ई होता है, भूल गए क्या, वो क्या होता है, BVL equal to BVL. यदि कहीं कोई एक एल लंबाई का कंडक्टर we वेग से मूव कर रहा है और किसी फ्लक्स को काट रहा है तो दोस्तों उसके सिरों पे एक इंड्यूस्ड वोल्टेज आएगा, वो क्या होता है, बीवीएल। बट बी कौन सा, बी के कई बार आप हवाई जहाज है ऊपर उड़ रहा है, वहां बी एच भी होता है, बी वी भी होता है। ये हमेशा दोस्तों आप जानते हो किसको काटता है, बी वी को काटता है। तो इसके साथ अपन क्या लगा देंगे, बी वी. बस आ जाओ। तो E equal to what is B V, पांच गुणा दस की घात माइनस पांच। दोस्तों वी किस वेग से है, तीन सौ साठ किलोमीटर पर आवर है। याद करो किलोमीटर पर आवर को पांच बट्टे अट्ठाईस गुणा कर दो रहे, ध्यान है ना, किलोमीटर पर आवर कहीं लिखा हुआ हो उसको फाइव अपॉन एट से मल्टीप्लाई कर दो, वो मीटर पर सेकंड हो जाएगा अपॉन ट्वेंटी मीटर। ये लो दोस्तों ट्वेंटी मीटर हो गया। बस ये लो जी, इसको काट दो, ये आपका दो बार हो गया, दो बार का मतलब ये आपका सौ हो गया, और सौ को दोस्तों आप, और ये फिर सौ हो गया, तो ये आपका सौ गुणा सौ हो गया, दस की घात चार हो गया, ये दस की घात माइनस पांच है। दोस्तों इसका आंसर आ गया पॉइंट वन वोल्ट। सीधी सी बात है, ध्यान दे class, E equal to B V V L, क्योंकि ये हवाई जहाज देखो स्पष्ट कहता है हवाई जहाज ऊपर उड़ रहा है तो ऊर्ध्व घटक काटेगा दोस्तों, क्षैतिज घटक कभी नहीं काटेगा ये। देखो ये हवाई जहाज है ऐसे उड़ रहा है तो किस काटेगा ये, ऊर्ध्व घटक, क्षैतिज घटक को ये कभी नहीं काटेगा। बस ये ध्यान कीजिए। और ये देखो ऐसे प्रश्न करने से थ्योरी के कॉन्सेप्ट को समझना होता है। कुछ बच्चे कहते हैं ऐसे कैसे हो गया, अरे भाई न्यूमेरिकल हो गया, फिर आपको इसको कॉन्सेप्ट को अपने दिमाग में सेट करना होता है। कुछ लोग थ्योरी से फॉर्मूले पे आते हैं न्यूमेरिकल पे, मैं कहता हूं तरीका गलत है, न्यूमेरिकल निकालो, न्यूमेरिकल निकालने के बाद जो कॉन्सेप्ट अप्लाई हो रहे हैं उनको अपना कानून बनाओ और उनको फिर थ्योरी में लगाओ, आप ज्यादा अच्छा अप्रोच कर पाओ फिजिक्स में। Thank you. Question number nine, सीधा फंडा भैया, फाई आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, फाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल फिर क्या होगा, आई, आई के प्रोपोर्शनल हो गया। अब आप जानते हो दोस्तों इसको उठाओगे तो फाई इक्वल टू क्या हो गया, एल आई, इधर एन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, माना कि लूप एन है तो फॉर्मूला बन जाता दोस्तों बड़ा सीधा सा, N phi equal to L I.
थोड़ा आगे समझाऊं आपको मैं, ये सारी दुकान स्टार्ट यहीं से होती है। लो परिवर्तन कर लो, देखो एन तो कभी चेंज होता नहीं है, जैसे तू फाई में चेंज करेगा तो किसमें चेंज होगा रे, आई में चेंज होगा। एल कोयल का कांस्टेंट है जो चेंज नहीं होता, एक बार तुमने कोयल ले ली तो एन चेंज नहीं होता। आप फ्लक्स में चेंज करोगे तो धारा में चेंज होगा, या उल्टा बोल दो धारा में चेंज करोगे तो फ्लक्स में चेंज होगा। बस डियर, तो ये तेरे सामने सामने N d phi equal to क्या है, एल डी आई है। याद आ रहा है, याद आ रहा है ना? तो आगे चले फिर एक क्या होता है, ई इक्वल टू, भूल गया क्या, E equal to minus N d phi by d t. बस अब तेरे सामने सामने एक काम कर, इसको डी टी से डिवाइड कर दे, इसको डिवाइड डी टी से कर दे, ये तेरा क्या बन गया माइनस ई, ए ये ले बच्चे, ये बन गया E equal to minus L d I by d t. बता क्या दिक्कत है, एक ही बात है। E equal to minus N d phi by d t बोल, चाहे E equal to minus L d I by d t बोल, दोनों एक ही है, कहीं फर्क नहीं है। लो मैं एक लगे हाथ एक चीज आपको और समझाता हूं, पेज खाली करें। आप सबने बायो सावर्ट का नियम पढ़ा, वाई फॉर्मूला होता है B equal to mu zero I D L sine theta upon four pi R square होता है ना। थीटा को आप नब्बे करके एक कर दो, चलो तो mu zero I D L बट्टे क्या हो गया रे, फोर पाई आर स्क्वायर. ये क्या है, किसी करंट कैरिंग कंडक्टर में करंट बह रही है। अब एक बात बता, करंट जब बहती है तो एक्चुअल में तो यार I equal to d Q by d t है, तो सुने करंट बोल दे चाहे मूवेबल चार्ज बोल दे, बात एक ही है। अब यदि मूवेबल चार्ज से पूछे तो मैं कुछ नहीं करूंगा दोस्तों, इसको रिप्लेस कर दूंगा। देखो ये तेरा म्यू जीरो जहां आई लिखा हुआ है वहां मैं d Q by d t कर देता हूं, और ये दोस्तों आपका मैंने डी एल लिख दिया, और ये तेरा फोर पाई आर स्क्वायर है। अब ध्यान सुनना, d L by d t, L क्या है दूरी, टी क्या है समय, वेग बराबर दूरी बटा समय। तो दोस्तों ये तेरा बन गया म्यू जीरो, ध्यान दे ये तेरा डी क्यू है, डी क्यू को ई बोल दो, माना कोई इलेक्ट्रॉन है, और इसको वी से मल्टीप्लाई कर दे, और तेरे नीचे क्या आ गया है फोर पाई आर स्क्वायर. बहुत सब हो गए। तो एक ही चीज है, एक ही फॉर्मूला है, B equal to mu zero E V बटे फोर पाई आर स्क्वायर. ओके दोस्तों, मैं ये कहना चाहता हूं कि ये चुंबक और धारा का चुंबकीय प्रभाव और विद्युत चुंबकीय प्रेरण दोनों एक ही है, एक इधर एक एक इससे बनता है, एक इससे बनता है। तो आप देख लो ना, B equal to mu zero E V upon four pi R square, ये भी फॉर्मूला होता है, आपने याद करो, देखो याद करो म्यू जीरो बटे फोर पाई, ये सब चेंज होते हैं आपस में, इनकी वैल्यू पुट कर देते हैं। कहने का मतलब ये है कि आप इसमें पैनिक नहीं हो, ये फॉर्मूला इस क्वेश्चन से संबंध नहीं है, लेकिन मेरे दिमाग में आया, मैं करवा दिया आपको कि आप इस तरह आपस में चेंज भी कर सकते हो। क्लियर? अब हम क्वेश्चन पे आते हैं, आ जाओ अब क्वेश्चन पढ़ते हैं क्या लो जी। अब अगला कहता है एक लंबी परिनलिका में इतने फेरे हैं, इतनी धारा प्रवाहित होती है, तो प्रत्येक फेरे से संबंधित चुंबकीय फ्लक्स का मान यह है, तो इसका बताओ सेल्फ इंडक्शन क्या है, ए ये ले यार क्या दिक्कत है, N phi equal to L I.
L equal to N phi upon I. O बिडू, एन कितना है 500, फाई कितना है, अब तेरे को भाई फाई का पता नहीं। अगला साहब कहता है चुंबकीय फ्लक्स, ये रहा फाई दे रखा ना, 4 multiply ten to power minus three upon I कितना है 2। ये ले भाई इसको काट दे, 500 को 2 से गुणा कर कितने आएंगे 1000, ये कितना होता है 1000। आंसर दोस्तों क्या आ गया 1, इसका मात्र क्या होता है हेनरी, आंसर क्या आ गया 1 हेनरी। क्वेश्चन बहुत छोटा सा था लेकिन मेरे आसपास का पूरा लपेटा, क्योंकि अपना मकसद ही क्या है कि पूरा टॉपिक इस 45 क्वेश्चन में कवर हो जाए। ओके थैंक यू दोस्तों। अगला कहता two coils of self induction L one L two placed closer to each other so that total flux in one coil is completely linked with other. पहले बात सुन लो रे, दो कोयल पास पास हैं और टोटली लिंक्ड हैं, तो हमारा एक फॉर्मूला होता है दोस्तों M equal to K root L one L two. यहां पर दोस्तों के की वैल्यू वन हो जाती है, बस याद रखना चीज का, कपलिंग होगी टोटली, यानी इसका जो फ्लक्स है वो इसमें जा रहा है उसमें कोई लीकेज नहीं है, सॉरी कोई लिंकेज नहीं, सॉरी दो शब्द है ये, लीकेज और लिंकेज। यहां पूरा फ्लक्स लिंकेज है, लीकेज नहीं है, इसलिए के की वैल्यू वन होगी तो एम इक्वल टू हो गया root L one L two. ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान देना चीज पे। इस पे आप एक बात बताऊं आपको ये के क्या है, लो आपको बताता हूं मैं, आप पेज खाली करें, ये बताऊं कैसे है। ये कोयल, ये कोयल ठीक इसके ऊपर लपेट दो दोस्तों, ये के इक्वल टू वन होता है। एक ऐसी कंडीशन भी है, एक कोयल यहां है, एक कोयल यहां है, तो के दोस्तों एक से कम कैसे, तो थोड़ा सा बताऊं आपको मैं, देखो कुछ फ्लक्स इसमें से बाहर निकल गया है। तीसरा एक बहुत प्यारा सीन है, एक कोयल ऐसे और एक कोयल ऐसे, तो भाई जी यहां तो कोई लिंक ही नहीं है, तो यहां के का मान क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। और एक और लफड़ा भी इसमें, एक कोयल मान लो इस एंगल पे है और एक कोयल इस एंगल पे है, तो दोस्तों के कोस थीटा बन जाता है। इसको बोलते हैं पहले का दूसरे से कितना संपर्क है। एग्जाम्पल बताऊं, ये टीचर है, ये स्टूडेंट है, टीचर स्टूडेंट दोनों बिल्कुल एक साथ हैं, पूरा समझ में आएगा। जितना लड़का दूर चला जाएगा कम समझ में आएगा। टीचर बात कुछ और कर रहा है, लड़का बात कुछ और कर रहा है, कुछ समझ नहीं आएगा। और किसी कोण पे बैठा है थोड़ा बहुत समझ आ जाएगा। तो भैया अच्छे बच्चे के वन होते हैं, तो नहीं पढ़ते हो के जीरो होते हैं, बाकी जीरो और एक के बीच होते हैं। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, एक शब्द है सेल्फ इंडक्शन। मैं इसकी पूरी बात, पेज खाली कर भाई, अपन इसकी पूरी बात करेंगे। देखो डियर, ये कोई कोयल है जिसका एरिया क्या लग रहा है, हमारा रेडियस आर है, तो एरिया क्या है ए। इसके कारण इसके सेंटर पे जो बी पैदा होता है, करंट पर करंट फ्लो हो रही है, क्या फर्क पड़ता है, आई करंट फ्लो होती है, तो अपन जानते हैं mu zero N I upon two R. बोलो हाँ या ना।
क्लियर हो गया? ये क्या है? इसके सेंटर पे उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है। अब दोस्तों यहां कितना फ्लक्स लिंक करता है तो वो अपन पढ़ चुके अभी। एन फाई इक्वल टू क्या होता है? एल आई। और फाई, ओ बच्चे फाई तो जानता है यार, बी ए, तो N B A equal to क्या हो गया? L I. तेरे को क्या चाहिए दोस्त? तेरे को एल चाहिए ना, तो देख एल इक्वल टू, मैं तेरे कलर चेंज कर दूं इसका, L equal to N B A upon I. आजा, एन तो एन है, बी क्या है हो रहा mu zero N I upon two R, और एरिया क्या है पाई आर स्क्वायर. देख आर से आर कैंसिल आउट कर, upon I, upon I, I से आई कैंसिल आउट हो जाएगा। तो दोस्तों एल का मान आ गया म्यू जीरो। अच्छा ध्यान सुनो, इसमें ये भी एन है, ये भी एन है, या एन वन एन टू नहीं आएगा ना। यदि यही होता म्यूचुअल इंडक्शन तो एक कोयल का एन वन काम आता है, दूसरी का एन टू काम आता है। जैसा कि किसमें काम आएगा? ट्रांसफार्मर में। सेल्फ में वही कुंडली मैन है, वही इंड्यूस्ड है, तो वहां एन एन रहेगा, इसलिए mu zero N square R pi भी ऊपर देखो पाई अपॉन टू दोस्तों। तो ये आपका किसी भी, एक बात सुनना रहे, इसमें आई आई नहीं आया ना, आई नहीं आता फॉर्मूले में इसमें कभी भी। L equal to pi mu zero N square R by two, ये किसी कोयल का डेवलप सेल्फ इंडक्शन कहलाता है। बार बार कह रहा हूं रे, इसमें आई नहीं आता है। तो ओके डियर, इसको मैं खाली करूं, आप क्वेश्चन में आए तो क्वेश्चन क्या बनता है दोस्त? L pi mu zero R N square by two, हाँ है ना। बस अब क्या कहता है, एक त्रिज्या की कुंडली में इतने फेरे हैं उसका इतना इंडक्शन है, इतने फेरे हैं तो कितना इंडक्शन होगा। अपना वही फंडा भैया, जो चीज बदलती है उसके पीछे वन टू लगाओ। तो देख एल के वन लगा और तेरा एन के वन लगा, क्यों? आर तो क्या है, कांस्टेंट हो गया, बस हो गया मेरा काम। तो L one upon L two upon N one upon N two का होल स्क्वायर, बस सोल्व कर ले यार। एल वन का मान क्या है रे बच्चे? 108। एल टू तेरे को फाइंड आउट करना है, बोल बोल। एन वन क्या है? 600, और एन टू क्या है? 500। इसका क्या है डियर? स्क्वायर है। ये कट गया तेरा, ये दोस्त तेरा 36 आया। देख देख एग्जाम बहुत इजी होती है। ये 108 बटे एल टू, ये तेरा कितना रहा है? 36 अपॉन 25 है। 36 को 3 से मल्टीप्लाई कर, हेलो सीधा आता एग्जाम है। 36 3 से मल्टीप्लाई कितना हो गया? 108 हो गया। ये तेरा 3 बार आ गया। एल टू क्या आ गया रे? 75 आ गया। मिली हेनरी क्यों? पहले वाला भी किसमें है? मिली में, अभी किसमें आएगा? मिली में। Best of exam, best for exam, thank you. आ जाओ भैया, फिर वही क्वेश्चन है, जैसे 11 था वैसे 12 है, वही सेल्फ पूरी बात करें तो साहब कहता है the self induction of a solenoid of length L, area cross section A having N turns each, N फेरों की संख्या है टोटल पे, एक बात ध्यान देना दोस्तों, एक फंडा है, हिंदी में दो नाम होते हैं, एक है सोलेनाइड, एक है टोराइड। तो इसको तो बोलते हैं सोलेनाइड, और टेढ़ा हो जाए तो टोराइड। ये फंडा बना रखा हम लोगों ने। देखो डियर, इसमें क्या होता है कि ऐसा एक बेस होता है, उसके ऊपर ऐसे वायर लपेट दी, ये, ये डीसी लगा दी, करंट फ्लो होगी, करंट फ्लो होगी तो इसके अंदर एक बी डेवलप होगा। उस बी का जो फॉर्मूला है ना वो होगा mu zero small N I. यहां ध्यान दे क्लास, यहां स्मॉल एन बहुत काम का है, यहां स्मॉल एन है capital N upon L. Small S is not number of turns, this is number of turns in unit length. एकांक लंबाई पे पाए जाने वाले लूप की संख्या है बस। यहां जबकि एन क्या दिया है, टोटल फेरे दिए इसने, इस दोस्तों स्मॉल एन नहीं है वो कैपिटल एल है भाई, ध्यान रखना चीज का। बस आ जा यार, एन फाई इक्वल टू वही तेरा एल आई, दिक्कत ही नहीं है, वही तेरा फाई क्या है B A, B A equal to L I, वही तेरे को एल निकालना है, तो ये आ जा N B A upon I, बोल हाँ या ना, बोल बोल बोल। तो एल कलर चेंज कर ले समझने के लिए थोड़ा सा, आ जा तेरे सामने एल एन। अब यहां दे ये एन कैपिटल एन है, ये लोचा इसमें ये एन कैपिटल एन है, ये तेरा कैपिटल एन आ गया। फिर तेरा बी, बी क्या है म्यू जीरो स्मॉल एन है ये स्मॉल एन आई, किससे मल्टीप्लाई करना है ए से कर दिया, किसका डिवाइड करना आई से। देख लड़के फिर आई से आई कट गया, कभी भी एल में आई नहीं है, गांठ मान ले इस चीज को। अब देख L equal to mu zero, sorry mu zero, ये एन क्या है, ये स्मॉल एन क्या है कैपिटल एन बाई एल, तो ये तो एन रहेगा रहेगा, ये तेरा capital N A by L, तो फॉर्मूला बन गया तेरा mu zero N square A by L, mu zero capital N square A by L. ये ले ध्यान देना रहे, स्मॉल एन अलग है कैपिटल एन है अलग है। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है ना, पेज खाली कर, इसको पढ़ाने से पहले मैं आपको एक चीज बताता हूं। लो आपके सिलेबस में पांच ही चीजों के जोड़ है पूरे सिलेबस में, स्प्रिंग का के, बल्ब का पी, कैपेसिटर का सी, कुंडली का एल और रेजिस्टेंस का आर। दोस्तों जैसा आर का रूल होता है वो ही एल में काम आता है, और इन तीनों में दोस्तों जैसा इसमें होता है उसका ठीक उल्टा आता है। जैसे आर आर को जोड़ो सीरीज में तो टू आर होता है, पर बल्ब को पी पी में जोड़ो सीरीज तो पी बाई टू होता है। आर आर को जोड़ो पैरेलल तो आर बाई टू होता है, स्प्रिंग को जोड़ो के के को पैरेलल तो टू के होता है। बस तो मैं एक फंडा है कि एल आर एक तरफ है, और मैं बोलता हूं केपीसी एक तरफ है, यानी पांच जोड़ हैं। तो दोस्तों आर का रूल सबको आता है, आर का श्रेणी क्रम, आर का समांतर क्रम, और जिसको वो नहीं आता उसको मेरा प्रणाम भाई साहब, क्या पता पढ़ाऊं उसको मैं, इसलिए अलग से कुछ याद नहीं करना है। अब ये किसका जोड़ है, क्वेश्चन में आ जाओ, किसका है, एल का है। एल का मतलब किसका नियम काम आएगा, आर का। कौन से क्रम में तीनों साफ दिखाई दे रहे हैं, ये समानांतर क्रम में स्पष्ट दिखाई दे रहे हैं। कैसे पता लगा समांतर क्रम में है, तो इसकी बात भी कर लेते हैं भैया, ये भी सीख ले ले भैया, समानांतर क्रम है कि नहीं है। ये पॉइंट बी, ये पॉइंट ए, चल बड़ा, ये ए बना और ये बी बना, आजा देख इसको एक नंबर कह दे, इसको दो नंबर कह दे, ठीक है डियर। अब तेरे सामने सामने देखे, ए और एक के बीच एक वायर है, ये पॉइंट बना दे एक नंबर, ये दो, ए और वन के बीच ये कुंडली है बना दी, एक और बी के बीच एक वायर है, एक और बी के बीच एक वायर है, कोई एक और दो के बीच एक कोयल है, ये कोयल बना दे, दो और तीन के बीच एक कोयल है, तो दो और बी के बीच सॉरी ये कोयल है, ओके डियर, और ए और दो फिर के बीच वायर है, ये ले, तो तेरे सामने सामने है, ये तीनों कौन से क्रम में हो गए, हो गए ना पैरेलल, देखना यार, तीनों पैरेलल हो गए। अब एल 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 पैरेलल है तो क्या हो गया, एल बाई थ्री, एक का कितना है थ्री, तो आंसर क्या आ गया भैया, एक हेनरी। क्लियर, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन 14 अगला साफ कहता है current of 5 ampere flowing at 220 volt in a primary coil of the transformer, if the voltage produced in the secondary coil 220 volt and 50% of power is lost, then the current, ये दोस्तों 2200 आ रही है, गलती कर दी यहां मैं, ये 2200 है, मिस्टेक है, ठीक है, 2200। दोस्तों एक बात ध्यान सुनो, आप खाली करें पेज, ट्रांसफार्मर के ऊपर अपन बात पूरी करते लो। ये दोस्तों माना कि आपका एक ट्रांसफार्मर है, ये प्राइमरी और ये आपका सेकेंडरी, इधर लिख लो IP EP NP, IS ES NS, this is input output, efficiency is always output बटा इनपुट, बात ही नहीं, दक्षता हमेशा आउटपुट बटा इनपुट होती है, दुनिया की रीत होती है ये दोस्तों। I P E P N P I S E S N S, और इनको अपन गुणा भाग करते हैं तो भूल गए क्या रहे, N S upon N P equal to E S upon E P equal to I P upon I S, क्योंकि इधर का ई गुणा आई, इधर का ई गुणा आई और इधर का ई गुणा आई, कॉमन सेंस की बात है। स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है वो वोल्टेज बढ़ाता है तो करंट को कम करता है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है वोल्टेज घटाता है तो करंट को बढ़ाता है, किसमें, सेकेंडरी साइड में। आई और ई का मल्टीप्लिकेशन दोस्तों में से क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, ये फिक्स है।
कोई गड़बड़? N S upon N P equal to E S upon E P equal to I P upon I P S. E और आई एक दूसरे के क्या होते हैं? इनवर्स होते हैं। बात पल्ले पड़ गई बस। म्यूचुअल आप जानते हो, बहुत बड़ा क्वेश्चन है। ट्रांसफार्मर किस पे काम करता है? अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पे। म्यूचुअल इंडक्शन क्यों? चेंज यहां कर रहे हो, इफेक्ट यहां आता है। एक एग्जांपल है मेरा, पहले छोटे थे ना हम लोग, जो कहानी सुनते थे, एक बाबा जी की जान तोते में रहती थी, तोते की टांग तोड़ो बाबा जी की टांग टूट जाती थी। बताओ कौन सा इंडक्शन हुआ है? इसको बोलते हैं म्यूचुअल इंडक्शन। नहीं पहले पढ़ी, मैं बताऊं। एक फिल्म है जुड़वा, एक सलमान खान के मारो दूसरे लगती है, वो भी क्या है? म्यूचुअल इंडक्शन। उसको बोलते हैं अन्योन्य प्रेरणा। कान किसी और का मोड़े और दर्द किसी और को हो, चेंज यहां करें और असर यहां आए। इसलिए ट्रांसफार्मर अन्योन्य प्रेरणा के सिद्धांत पे काम करता है। ओके, मिटा दो भैया। अब आ जा क्वेश्चन में, क्या कह रहा अगला? द्वितीयक में धारा बताओ। सीधी सी बात दोस्तों, सबसे पहले देखो 50 इफिशियंसी कितनी है? 50%। नीटा इक्वल टू क्या है? आउटपुट बट्टा इनपुट। आउटपुट मतलब E S I S E P I P. Secondary मतलब आउटपुट है, प्राइमरी इनपुट। आजा लड़के, इफिशियंसी 50% है, 50 का मतलब क्या हुआ? पचास बट्टे सौ, एक ही बात है, पॉइंट पांच बोल दे, पचास सौ बोल दे। अब देख ई एस, ई एस मतलब सेकेंडरी वोल्टेज कितना है? बाईस सौ। ये, ये करेक्शन भी देखना, हाँ? ये आपका कितना हुआ? बाईस सौ। Current to I S, I S तो पूछिए अगले ने, ये ले I S. आजा ईपी, ईपी कितना है? 220। आईपी कितनी है? 5। देख लड़के, ए ये कैंसिल आउट हो गया, 10 बार गया, गया ना, इसको इससे कैंसिल आउट कर दे, कितनी बार गया? 2 बार गया। तो I S क्या हो गया? ये कितना है? एक बट्टा दो। तो I S already एक बट्टा चार, एक बट्टा चार का मतलब पॉइंट दो पांच। हाँ डियर, I S का एक बट्टा चार, एक बट्टा चार का मतलब ये नहीं, अरे इसे उसी मिस्टेक बोलते हैं पॉइंट टू फाइव। ये एग्जाम में गलतियां हो जाती है। मैंने इसको, मैं इसको डिलीट नहीं कर रहा हूं, ये इसलिए शूट रखा मैंने कि ऐसी गलतियां एग्जाम मेरे से होगी ना, पूरा करने के बाद तो गड़बड़ होगी पूरी, फटे लगता है आदमी पूरा 5 नंबर का भैया। इसलिए प्लीज एग्जाम में थोड़ा सा अवेयर भी रह रहे। तो आपका आंसर क्या आ गया? पॉइंट टू फाइव। कहने का मतलब है कि आपको ट्रांसफार्मर का पूरा वर्किंग ऑपरेशन समझा दिया गया। ओके, थैंक यू. क्वेश्चन 15, फिर वो क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर 90% है, 90 अपॉन 100, output E S I S E P I P. बस अब आगे मुझे पता क्या चाहता है, जो कह कर दूंगा मैं तो। अगला कहता है इफिशियंसी 90% है, 4 किलोवाट की शक्ति इनपुट पे है, ए 4000, ये ले, एक ही बात है, ईपी आईपी बोलते पावर बोले एक ही बात, वो तेरी 4000 है। अब वो कहता है विद्युत उपकरण सेकेंडरी में जोड़ने पे 6 एम्पियर की धारा प्रवाहित करता है। ध्यान दे, करंट कितनी है? 6 एम्पियर। मुझे नहीं पता ई एस क्या है, मैं जानता हूं 6 एम्पियर है। ओके डियर, बस देख इसको इससे कैंसिल आउट कर दे, ये तेरा कैंसिल आउट हो गया। अब देख डियर, इसको तो ई एस में चल, तो ई एस में क्या होगा, पूरा मल्टी 90 मल्टीप्लाई क्या है 40 अपॉन क्या है 6, आ गया। ये कौन है? ई एस। तेरे को क्या चाहिए रे? जेड चाहिए। आज आप भूल गया क्या? V equal to I R, R equal to क्या है रे? V upon I. कौन सा V? Secondary का, क्यों अगला कहां खड़ा है? सेकेंडरी में खड़ा है। तो तेरा वी एस क्या है सेकेंडरी का? ये रहा, ये रहा, ये रहा वी एस। एक अरे बोल, ओ भाई वी एस बोल, ई एस बोल, कंफ्यूज मत हो यार। 90 मल्टीप्लाई 40 अपॉन 6, और दोस्तों किसका डिवाइड कर रहा है? I S का। I S फिर कितना है रे? 6 है। ओके डियर, तो तेरे सामने सामने है भैया, इसको अपन डिवाइड कर लेते हैं। ये तेरा कितना हो गया? नौ चौक छत्तीस सौ, ये तेरा छत्तीस। दोस्तों आंसर क्या आ गया? 100। आंसर क्या आ गया? 100। ये लोग गुणा भाग कर ली, कोई दिक्कत नहीं आई। Okay thank you dear. Question number 16, the transformer core is made of soft iron. दोस्तों यहां एक लॉस होता है, याद करो, शैथिल्य हानि, स्ट्रेस लॉस, वो कम से कम होना चाहिए, और उसको बचाने के लिए अपन क्या करते हैं? सॉफ्ट आयरन लेते हैं। तो इसका आंसर होगा दोस्तों सॉफ्ट। देखो ध्यान सुनना, ईडी करंट लॉसेज कम करना है, इसके लिए तो अपन पतली पतली प्लेट्स बनाते हैं इसकी। अगला है धारा प्रवाह का विरोधी बल, ये अलग चीज है। तो दोस्तों आप इन दो में कंफ्यूज आप नहीं हो, कंफ्यूज नहीं होते, मैं तो बता रहा हूं आपको कि शैथिल्य लॉस को कम करना है तो आप लोगे सॉफ्ट आयरन, और ईडी करंट के लॉस को कम करना है तो आप याद करो ट्रांसफार्मर में पतली पतली पन्नियां बनती हैं। ये एक अच्छा क्वेश्चन है, थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 17 बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो भाई, ये कहता है एक इलेक्ट्रॉन ए बी रेखा के चल रहा है, कुंडली समतल में है, चित्र में दर्शाया गया है, इंड्यूस्ड करंट। देखो साफ बात है, जब पास आएगा ना तो उसकी जो भी डायरेक्शन है ना, दूर जाने पे दोस्तों उसकी उल्टी उल्टी हो जाएगी, बस सीधी सी बात ये। तो अगला साफ कहता है डियर, आपका फोर्थ ऑब्जेक्ट पढ़े इसमें, देखो साफ कहता है फोर्थ ऑब्जेक्ट दोस्तों बिल्कुल स्पष्ट कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन के गुजरने के धारा की दिशा बदल जाएगी। तो आपका आंसर क्या हो गया इसमें? फोर्थ। बहुत सिंपल सी बात है, भी पास आने पे जो है ना, दूर जाने पे उल्टा होना इसका, हम जानते हैं ये हमेशा कारण का विरोध करता है। थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 18, मैं कह सकता हूं इस पेपर का श्रेष्ठ क्वेश्चन नंबर एक क्वेश्चन है। इस लूप सर्किट के ऐसे पार्ट दिए होते हैं और इसमें आपको ये पता करना करंट के साथ चल रहे हैं या करंट के विपरीत चल रहे हैं, बैटरी में प्लस से माइनस जा रहे हैं या माइनस से प्लस आ रहे हैं। सुनो, करंट के साथ चल रहे हो, हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज, करंट के साथ चलने का मतलब नेगेटिव, करंट के उल्टा चलने का मतलब पॉजिटिव, बैटरी में माइनस से प्लस का मतलब है पॉजिटिव, प्लस से माइनस का मतलब है नेगेटिव। बट यहां कुंडली और आ गई, और कुंडली दोस्तों आप जानते हो वो क्या होती है, E equal to minus L D I by D T होती है। लेकिन एक बात ध्यान सुनना, यहां अगला साहब कह रहा है कि करंट डिक्रीज हो रही है, तो डिक्रीज होगी तो यहां जो ई है वो क्या बनेगा, प्लस बनेगा।
ठीक है डियर, तो मैं मेरा काम शुरू करूं। देखो तो स्टार्ट यहां से करते हैं, आजा शुरू हो जा। वी ए करंट के साथ तो माइनस टू आई, आई कितना टू, ये देख माइनस से प्लस कितना हो गया प्लस, प्लस वो एक्चुअल माइनस था बट क्या बन गया प्लस एल, एल कितना आ रहा है L equal to, L equal to दोस्तों, एल इक्वल टू आपको इसने एल पूरा पूरा five milli henry, five milli henry ए ये ले। D I by D T कितना है ten to power minus two equal to क्या हो गया वीबी। बस अब एक खाली करना पेज को एक बार मैं तेरे लिए कर दूं भाई, तो ये तेरा वी ए माइनस चार प्लस बारह, वो ये क्या है प्लस पॉइंट पांच, देखना ये ये प्लस और ये प्लस है, ये प्लस है, ये प्लस है भैया, ये हमारा प्लस है, तो ये ten to minus one point five equal to क्या डियर वीबी। तो देख तेरा बारह और पॉइंट पांच, बारह पॉइंट पांच, चार कम कर आठ पॉइंट पांच, तो वीबी माइनस वी ए क्या हो गया एट पॉइंट फाइव। क्वेश्चन में आ जा एट पॉइंट फाइव, आंसर क्या आ गया एट पॉइंट फाइव। थोड़ा सा क्वेश्चन को एक बार ढंग से दोबारा पढ़ लेना, बहुत काम का है। करंट के साथ चलोगे माइनस, क्यों? करंट हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज आता है। करंट के उल्टा चलोगे प्लस, बैटरी में माइनस से प्लस जाओगे तो प्लस, प्लस से माइनस आओगे तो माइनस। कोयल में E equal to minus L D I by D T, यदि वो बढ़ रहा होता तो नेगेटिव हो जाता, ये घट रहा है इसलिए ये माइनस माइनस मिलके प्लस हो गया। ओके थैंक यू। ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है यार, बड़ा मजा आता है क्वेश्चन। देखो अगला कहता आई और टी के बीच कर्व है और ई और टी के बीच कर्व पूछा है। भाई जी भाई साहब दिमाग लगाए मत, E equal to minus L D I by D T. D I by D T का मतलब क्या? स्लोप। तो देख यहां से यहां की स्लोप क्या है? पॉजिटिव या कांस्टेंट स्लोप है, लेकिन साइन किसका आएगा? माइनस का। तो कॉमन सेंस की बात है, ग्राफ नीचे वाला आएगा, तो ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, इन दो में कोई हो सकता है, बट ऐसा नहीं हो सकता, कांस्टेंट है तो ये नीचे हो गया। फिर यहां से यहां क्या है? कांस्टेंट है, तो जीरो हो गया। फिर ये नेगेटिव है, ऊपर आके पॉजिटिव हो गया। सिंपल वन डी में ग्राफ पढ़ते हैं वही है, स्लोप कांस्टेंट नेगेटिव। ये ये क्यों नहीं आया? क्योंकि माइनस का साइन है इसमें। ओके थैंक यू। अब दोस्तों एसी वाले क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं और एसी मेरा प्रिय टॉपिक है, मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं 96 में कोचिंग की शुरुआत जब की थी, पहला टॉपिक बोर्ड पे पढ़ाया था ना मैंने, तो एसी था, और आज पंच लकीली एसी के साथ समाप्त हो रहा, बड़ा मजा आ रहा है यार। अब रियल में अगले क्वेश्चन खूब मस्ती करेंगे अपन। अगला कहता है इन ए सर्किट we और आई के बीच कर्व है। देखो पहली बात तो ध्यान सुनो दोस्तों, इसमें वी और आई का कर्व है, आई पाई बाई थ्री आगे है, तो इसका मतलब है कि दोस्तों एक फंडा है मेरा कि इस सर्किट में आरसी लगा हुआ है।
एलसीआर भी हो सकता, मैं नहीं कह रहा, लेकिन आरसी लगा, सी पक्का लगा हुआ है। करंट आगे है तो सी पक्का लगा हुआ है। प्योर कैपेसिटर होता तो 90 डिग्री आगे होता, या 90 डिग्री आगे होता तो प्योर सी होता। तो प्योर सी भी नहीं है, 60 डिग्री है, तो इस सर्किट में या तो आरसी लगा हुआ है या एलसीआर। एलसीआर तो हो सकता है, वो तो कहीं भी कोई संभावना बन सकती है, तो आरसी सर्किट कह लेंगे इसको। बस अगला पूछता पावर लॉस क्या है भैया, सिंपल सी बात है, E R M S I R M S cos phi. ये वैल्यू क्या होती है, ये तो आप जानते हो, ये तो V equal to V naught है, और V naught क्या होता है, V R M S equal to V naught by root two. तो जहां I R M S है वहां क्या आएगा, V naught by root two. खाली करना एक मिनट, तो इसको अपन ऐसे कहेंगे डियर, देखो P equal to V naught by root two I naught by root two cos phi. एक बार क्वेश्चन में आना, अब तो खुद देखे क्या है वी नोट 100, ये भी क्या है 100, आजा वापस आजा, तो तेरे सामने सामने क्या हो गया 100 upon root two, hundred upon root two. Cos कितना है 60, कोस 60 क्या होता है one by two. Okay dear, root two root two क्या हो गया टू, टू टू क्या हो गया चार, इसमें भाग दे 25 से, तो आंसर क्या हो गया ढाई हजार। क्वेश्चन में आ जा भैया, तो ढाई हजार बोल दो चाहे दोस्तों 2.5, तो वाट नहीं है भैया, किलो वाट है ये, ये पक्का पक्का गलत है। 2.5 ना, बिल्कुल सही है, सही है, ये मिली है, मिली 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 सही है भैया, सही है, 2.5 ही आएगा, रे 2.5 आएगा, तो मिली एम्पियर है। ये देखो दोस्तों ये वोल्ट में है, सिली मिस्टेक होगी ना, कि मेरे वो ढाई वाला एक, एक दिमाग को सेट हुआ होता, बट क्वेश्चन चेंज कर दिया। मिली है तो आपका किलो खत्म हो जाएगा। आंसर क्या आ गया 2.5 वाट। बोलो हाँ या ना। फिर सुन लो दोस्तों, P equal to E R M S I R M S cos phi, ये पावर का फॉर्मूला होता है। थैंक यू. ट्वेंटी बताऊं क्या भाई, करंट है आर एम एस चाहिए तो आर एम एस क्या होता है I naught by root two, तो चार में दोस्तों रूट दो का भाग दे दो, रूट दो का भाग देना तो एक काम करो रूट दो से ऊपर मल्टीप्लाई कर दो, रूट दो से मल्टीप्लाई कर दो, आंसर क्या आ गया दो रूट दो। आंसर क्या हो गया दोस्तों सेकंड, ध्यान देना अभी, root two root two two, two को फोर से काट दो तो two root two, simple. Thank you. ये एक बहुत प्यारा क्वेश्चन है दोस्तों, आप जानते हो ये कर्व होता है, देखो ऐसे यहां से यहां तक जाने के समय को अपन बोलते हैं एक टाइम पीरियड, उसको टी कहते हैं, और वो दोस्तों एफ के इनवर्स होता है। ध्यान क्लास का, यहां साफ कहता है 50 हर्ट्ज आवृत्ति की करंट है जिसका आरएमएस 10 एम्पियर है। प्रत्यावर्ती धारा को शून्य से अधिकतम तक जाने में लड़के, ये रहा, शून्य से अधिकतम तक जाने में, यहां से यहां तक जाने में टी बाई फोर समय लगेगा, क्योंकि यहां से यहां तक जाने का समय क्या कहलाता है टी। इसको बोलते हैं जीरो से मैक्सिमम तक जाने में टी बाई फोर समय लगेगा। टी बाई फोर बोल दो चाहे वन बाई फोर एफ बोल दो, बात एक ही है।
Okay dear, one by four F, F कितना तेरा फिफ्टी, यहां बहुत एक लॉजिक है यहां पर। तो ये हो गया दोस्तों एक बट्टा दो सौ। एक काम करो, इसको पांच से नीचे मल्टीप्लाई करो, पांच से ऊपर मल्टीप्लाई करो, पांच को दो सौ गुणा हजार बन गया, वो ऊपर से मिली बन जाता है, तो इसका आंसर है फाइव मिली सेकेंड, आंसर है फाइव मिली सेकेंड। ऐसा आंसर एक तो इसमें है और एक इसमें है। अगला क्या कहता है, आरएमएस का मान टेन है तो इसका अधिकतम मान पहुंचाओ। तो आप जानते हो दोस्तों आईआरएमएस क्या होता है, आई नोट बट्टा रूट दो, तो रूट दो क्या होता है एक पॉइंट चार। दोस्तों दस को एक पॉइंट चार गुणा करोगे तो क्या बन जाएगा चौदह, तो आंसर आपका वो आ गया five multiply ten to minus three second और चौदह पॉइंट एक चार। इसमें मुद्दे की बात यह है कि यहां से यहां तक जाने का समय क्या कहलाता है, T by four. T by four कहो चाहे वन बाई फोर एफ कहो। Okay thank you. Question तेईस, फेज पूछता अगला। देखो दोस्तों वी में माइनस पाई बाई सिक्स है और आई में प्लस पाई बाई सिक्स है, तो सीधी सीधी बात है भैया, आई जो है वो वी से सिक्सटी डिग्री आगे है। क्यों? ये तीस माइनस, यानी एक आदमी माइनस तीस से प्लस तीस पे गया यार, तो साठ हो गया ना। तो साफ है आई जो है वोल्टेज धारा से ना दोस्तों, धारा वोल्टेज से साठ डिग्री आगे। सिंपल प्रश्न है तो। ओके थैंक यू. 24 देखें भाई, एक तो सुन ले ध्यान से, एसी के टॉपिक में कभी भी जेड का फॉर्मूला होता है, Z equal to R square plus X L minus X C के स्क्वायर रूट, उसकी कॉम्प्लिकेट कैलकुलेशन कभी एग्जाम में नहीं आएगी। गाइड में मिल जाते हैं, हम लोग क्लास में कराते हैं कई बार, लेकिन एग्जाम में कभी उसका काम आपसे कैलकुलेशन चेक करना नहीं होता है भाई, वो सिंपल क्वेश्चन देगा आपको। आ जाओ, ये कहता है तीस ओम का प्रतिरोध, देखो सुनो, R equal to thirty ohm, X L equal to ten ohm, X C equal to ten ohm को सीरीज में जोड़ दिया। वोल्टेज का ये है तो परिपथ में करंट कितनी है, सिंपल बात है, भले पड़ रही है, एक मिनट खाली करना इसको। ये दोस्तों ऐसा है, कहने का मतलब ये है रे, आर बोले तो थर्टी, ये तेरा दस, ये तेरा दस, भूल गया क्या, Z equal to R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर, एक्स एल भी दस, ये कैंसिल आउट हो गया, तो जेड का मान दोस्तों आर के इक्वल आ गया, यानी जेड का मान क्या है रे, थर्टी ओम है, सीधी सी बात ये है। बिठा दो यहां तक, जेड का मान थर्टी ओम है, एक बिठा दिया। अब पढ़ क्या कह रहा है, क्वेश्चन पढ़। अब अगला कहता है करंट बताओ, तो दोस्तों मैं इतनी बात जानता हूं, V R M S I R M S multiply Z. ध्यान सुन लेना रहे, I R M S में है तो वी आर एम एस में आएगा, आई पीक में है तो वी पीक में आएगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। जेड तो दोस्तों ना आर एम एस होता ना पीक, जेड तो जेड होता है बस। अब मैं मुझे अच्छा परिपथ में करंट पूछी है, एक बात और सुन लो, जब कुछ नहीं देता है तो हमेशा आर एम एस होता है। भूल गए क्या? एसी के सारे इंस्ट्रूमेंट क्या मेजर करते हैं? आर एम एस, नहीं कि पीक। ध्यान सुन ले, जब तक एसी के टॉपिक में अगला पीक शब्द काम नहीं ले, शिखर मान काम नहीं ले, तब तक आपको अंडरस्टूड है क्या है आरएमएस, क्योंकि एसी इंस्ट्रूमेंट हमेशा क्या पढ़ते हैं? आरएमएस। ओके, अब तेरे को क्या चाहिए? वीआरएमएस कितना है? तीन सौ रूट दो, तो कितना बच गया? तीन सौ। तो तीन सौ रूट दो तो क्या है? पीक है ना, मुझे आरएमएस चाहिए, रूट दो से डिवाइड कर दिया, तीन सौ इक्वल टू क्या है? आरएमएस। जेड को नीचे लिया, जेड कितना आया था? तीस, ये ले आंसर क्या आ गया तेरा? दस, ये ले देख आंसर क्या आ गया? दस एम्पियर। ध्यान दे क्लास, इसमें कहीं कंफ्यूज मत होना, आरएमएस लूं पीक लूं कुछ नहीं भैया, जब कुछ नहीं कहता तो आरएमएस ही लेना है जी। ओके थैंक यू। और मेरी निगाह में बहुत प्यारा क्वेश्चन है, क्यों? इसका आंसर दस भी है और कुछ लोग दस रूट है दो भी कर देते हैं, बस चक्कर इस क्वेश्चन यही है, बहुत सुंदर क्वेश्चन है। थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे जाने से पहले ट्वेंटी फोर फिर याद दिला दूं, एसी इंस्ट्रूमेंट हमेशा आरएमएस पढ़ते हैं। एसी के टॉपिक में जब संख्या के साथ जब तक पीक ना लगा हुआ हो तब तक आपको आरएमएस ही मानना है। आ जाओ, देखो ये एट्टी, ये फोर्टी, ये हंड्रेड। देख भाई खाली कर इसको। देखो डियर, इस टॉपिक में तीन फॉर्मूले हैं। पहला फॉर्मूला है Z equal to R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर। वैसे यदि मैं वी जेड की बात करूं तो मेरा फॉर्मूला बन जाता है V R square plus V L minus V C का होल स्क्वायर। और दोस्तों यदि मैं इसमें आई जेड की बात करूं, तीन को पैरेलल जोड़ दूं, तो मेरा फॉर्मूला बनता है I R square I L minus I C का होल स्क्वायर। बहुत तरह फंडा रही। यदि एल सी आर लगे हैं सीरीज में तो जोड़ किसका होता है? वोल्टेज का, क्योंकि सीरीज में करंट सेम होती है, इसलिए V R square plus V, ये अप्रोक्स माइनस होता है, बड़ा माइनस छोटा, इसे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, जो बड़ा उसको छोटा निकाल दो, क्यों? इसका स्क्वायर होना है वो हमेशा प्लस ही आना है। यदि एल सी आर तीनों पैरेलल जुड़े हुए हैं तो करंट अलग अलग है, वोल्टेज तो सेम है। इस दोस्तों ये फॉर्मूला काम है, याद करना। एक है सीरीज, एक है पैरेलल, एक है सीरीज रेजोनेंस, एक है पैरेलल रेजोनेंस, श्रेणी क्रम अनुनाद, समांतर अनुनाद। सीरीज रेजोनेंस जो है वो भी काम करता है एम्पलीफायर की तरह, पैरेलल रेजोनेंस है वो भी काम करता है एम्पलीफायर की तरह, लेकिन सीरीज वाला कभी करंट को चेंज नहीं कर सकता, वो वोल्टेज एम्पलीफायर की भांति काम करता है। पैरेलल वाला कभी वोल्टेज चेंज नहीं कर सकता, वो करंट चेंज करता है, इसको बोलते हैं, उसको बोलते हैं करंट एम्पलीफायर। बहुत बड़ा प्रश्न बोल रहा हूं एसी के टॉपिक में श्रेणी क्रम अनुनाद विभव प्रवर्धक की भांति काम करता है और समानांतर अनुनाद धारा प्रवर्धक की भांति काम करता है। Series equal to voltage amplification, parallel equal to current amplification या एम्पलीफायर। ओके डियर, ये आपके फॉर्मूले हो गए। अब मैं मेरे क्वेश्चन में आ जाता हूं। तो दोस्तों कोई दिक्कत ही नहीं है मेरे को, V निकालना है तो वी आर का होल स्क्वायर यानी 80 का whole square plus V L minus V C. दोस्तों 100 में 60 40 निकालो, किसका होल स्क्वायर है? 60 का होल स्क्वायर। आप जानते हो ये हमेशा क्या होता है, 100 होता है। आंसर आ गया 100 वोल्ट। और 8 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर चौसठ छत्तीस सौ दस हो गया ना यार, आंसर आ गया। Thank you दोस्तों। क्वेश्चन नंबर देखो 26, ये कहता आर हंड्रेड ओम के साथ एक एलसीआर सीरीज सर्किट है, 200 वोल्ट और 50 हर्ट्ज पे काम कर रहा है। जब केवल अठाएं कैपेसिटर को तो धारा वोल्टेज से 60 डिग्री अग्र होती है, जब केवल अठाएं कुंडली को तो भी 60 डिग्री आगे होती है। इसका मतलब यह है डियर, चाहे एल अठाओ या सी अठाओ, उन दोनों का असर एक जैसा है। इसका मतलब ये सीरीज रेजोनेंस है। और जब रेजोनेंस हो जाता है सीरीज में तो दोस्तों जेड की वैल्यू सिंपल सी आर के इक्वल हो जाती है, बस कुछ नहीं करना यार। तो V equal to I Z, आपको क्या पूछता अगले ने, तो एल सी या धारा कितनी है, तो दोस्तों I equal to V by Z, V बोले तो 200 और Z बोले तो 100, आंसर क्या आ गया दोस्तों 2 एम्पियर। इसमें कहीं जरूरत नहीं गुणा भाग करने की। एल सी आर तीनों कौन से ऑर्डर में है, सीरीज में। एल को उठाया तो सी ने 60 कर दिया, सी को उठाया तो एल ने, इसका मतलब एल और सी दोनों की न्यूमेरिकल वैल्यू समान है। हेलो, इसका मतलब एक्सएल एक्ससी के बराबर है, और याद करो एक्सएल एक्ससी के बराबर हो जाता है तो इसे सीरीज रेजोनेंस कहते हैं, इसे श्रेणी क्रम अनुनाद कह देते हैं जब जेड आर के बराबर हो जाता है। तो V equal to I Z, I equal to V by Z. फिर वही बात, कुछ नहीं पूछे तो आरएमएस निकालना, कहने की बात ही नहीं है। और एक बात और सुनना, ये जो डेटा लिखे होते, बार बार कहना हो रहा है, जब तक कोष्टक में पीक नहीं लिखा हुआ है आप इनको आरएमएस ही पढ़ेंगे। आखिरी बार बोलो क्लास में आज, एसी के टॉपिक में जब तक कोष्टक में पीक नहीं लिखा जाता है तब तक आरएमएस ही पढ़ना उसको। Thank you. 27 को क्वेश्चन नहीं है यार। अगला कहता है कि रेजोनेंस हो रहा है, रेजोनेंस जब होता तो वी एल वी सी के बराबर होता है, वी एल वी सी के बराबर है, वी टू वी थ्री के बराबर है, वी टू वी थ्री के बराबर है, और वी वन वी फोर के बराबर है। ऐसे बोल सकते हैं अपन, वी वन वी फोर के बराबर है, तो टोटल वी फोर है वो किसके बराबर हो जाएगा, वी वन के। कैसे, V equal to पढ़ा है ना, V R square plus V L minus V C के स्क्वायर का under the root. Okay thank you. हाँ बेटा, एक तो इस क्वेश्चन को पढ़ने से पहले करेक्शन कर लो, ये 500 नहीं 50 है बेटा, ठीक है ना, बस ध्यान देना इस चीज का। ओके, अब मैं क्वेश्चन में आता हूं, आ जाओ। इस क्वेश्चन को पढ़ने से पहले एसी का दोस्तों मेरे पास एक मास्टर फंडा है। क्या? जीरोक्स मशीन। भाई जी खोपड़े में भयंकर सेट है ये जीरोक्स, मतलब फोटोस्टेट मशीन। आ जाए यार, तेरे सामने सामने है। जेड स्क्वायर इक्वल टू क्या है रे, R square plus X square. अब सुन, तेरे को साइन फाई चाहिए तो एक्स बाई जेड कर दे, कहीं कोस फाई चाहिए तो आर बाई जेड कर दे, कहीं टेन फाई चाहिए तो एक्स बाई आर कर दे यार। मस्त अभी ये, इसको बोलता हूं xerox, Z R X. Okay, बस अब तू क्वेश्चन में आ जा। अगला साफ साफ कहता है, ये दोस्तों मैंने कहा ना 50 है ना, ये 50 है, 50 ओम का एक प्रतिरोध है, पॉइंट पांच हेनरी की कुंडली है, इसको इसके साथ जोड़ दिया तो आपको इसका पावर फैक्टर चाहिए। एक बात ध्यान दो क्लास का, कोस फाई का नाम पावर फैक्टर है भैया, फाई का नाम पावर फैक्टर नहीं, phi is phase, cos phi शक्ति गुणांक पावर फैक्टर है। कोस फाई क्या होता है, आर बाई जेड। आर तो मेरे पास 50 है, मेरे पास जेड नहीं है, कोई बात नहीं भैया मैं जेड निकालूंगा। तो दोस्तों जेड मेरे सामने पता क्या होता है, जेड होता है आर स्क्वायर प्लस एक्सएल का होल स्क्वायर, क्यों यहां सी तो है ही नहीं ना। एक्सएल क्या होता है, omega L. What is omega, आजा V equal to V naught sine omega T, इसको बोलते हैं इक्वेशन का कंपेयर इक्वेशन से करने पे, तो ओमेगा टी सौ टी, तो ओमेगा क्या हो गया 100, ये देख ओमेगा हो गया 100, एल क्या है पॉइंट पांच, तो भाई एक्सएल भी क्या हो गया रे 50, आर भी 50, एक्सएल 50, तो कर ले यार सीधा पचास रूट दो, तो आर का मान क्या है 50, इसका मान क्या है पचास बटे रूट दो, एक बटा रूट दो। याद करो दोस्तों कोस फाई क्या आ गया एक बटा रूट दो, तो आंसर क्या आ गया फर्स्ट एक बटा रूट दो। क्वेश्चन में करेक्शन है, 500 की जगह 50 है। Okay thank you. Question 29, ये कहता ट्रांसमीटर है, ये वेवलेंथ है, कैपेसिटी ये है, और value of the inductance for the resonant circuit. दोस्तों सीधी सी बात है रे यार, एक एलसीआर सर्किट है, सीरीज में जुड़ा हुआ है, रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी चाहिए। दोस्तों सीरीज की शर्त होती है X L equal to X C, omega L equal to one upon omega C, तो ओमेगा इक्वल टू आ गया one upon root L C, omega equal to होता है टू पाई एफ, तो दोस्तों एफ की वैल्यू आ गई one pi root L C, इसको अपन बोलते हैं एफ आर, रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, अनुनाद आवृत्ति। एफ आर का मान है one upon two pi root L C. बस सीधी सी बात ही है। अब अगला साफ साफ कहता भाई तेरे सामने कि सी का मान ये है, एल का मान निकालना है, ये तेरा लेमडा दिया हुआ है, तो लेमडा दोस्तों अपन जानते हैं सी इक्वल टू क्या आएगा, न्यू लेमडा। सी कौन है, वेलोसिटी, न्यू कौन है, फ्रीक्वेंसी, और लेमडा दिया हुआ है। थोड़ी सी कैलकुलेशन बड़ी कह सकता हूं मैं, बाकी ये एग्जाम के लाइक क्वेश्चन में नहीं कहता इसको, इतनी बड़ी कैलकुलेशन एग्जाम में नहीं आती है। आपको इतना पता होना चाहिए कि सीरीज रेजोनेंस में रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी होती है one upon root two pi L C. इसकी गुणा भाग दोस्तों करता हूं तो इसका आंसर है ten to power minus eight henry के आसपास, कर लेना कोई बड़ी चीज नहीं। ओके थैंक यू दोस्तों। थर्टी क्या कहता है, एलसीआर सीरीज परिपथ में शक्ति गुणांक अधिकतम होगा। दोस्तों पावर फैक्टर अधिकतम कब होगा, जब कोस फाई का मान अधिकतम एक होगा। वो कब होगा, जब फाई का मान जीरो होगा। फाई जीरो कब होगा, जब सर्किट में ओनली आर होगा। ओनली आर कब होगा, जब एक्स एल एक्स सी के बराबर होके जीरो कर दें। X L equal to X C जब हो जाता है तो पावर फैक्टर मैक्सिमम हो जाता है, और यही सीरीज रेजोनेंस की एक कंडीशन है। श्रेणी क्रम अनुनाद की पहली शर्त है एक्स एल को एक्स सी के बराबर कर दो। थैंक यू दोस्तों। थर्टी वन साफ कहता कोयल चोक, कोयल का भाई सुन सुन, चोक चोक नहीं जानता क्या, इंजन चोक हो गया। चोक का मतलब ही क्या होता है, कम करना। चोक कुंडली का काम ही क्या है, करंट को कम करना। ठीक है, और वैसे कॉमन सेंस की बात है यार, X equal to omega L, L बढ़ेगा एक्सएल बढ़ेगा, एक्सएल बढ़ेगा जेड बढ़ेगा, जेड बढ़ेगा तो धारा घटेगी। सुन ले, चोक कुंडली के ऊपर दो क्वेश्चन बनते हैं अच्छे खासे। ये जुड़ती है सीरीज में, एसी में काम आती है, सीरीज जुड़ती है और करंट को हमेशा कम करती है। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पेज खाली करना। इस पे कई सारे फॉर्मूले बनते हैं। देखो P equal to E R M S I R M S cos phi, clear? आ जा, P equal to E R M S I R M S cos phi क्या होता है, आर बाई जेड। ओके, अब कई बार ई नहीं होता है तो ई को आई में चेंज कर लो, आई नहीं होता है तो ई में चेंज कर लो। मेरे ऑब्जेक्ट में ई है, आई नहीं है, तो मैं जानता हूं v इक्वल टू क्या होता है, I Z, तो I equal to V by Z, तो v बाई जेड का मतलब क्या हो गया, E square R M S Z R by Z. तो P इक्वल टू हो गया ई आर एम एस का whole square Z square R. आज आंसर आजा भैया, हो गया। क्या देख रहा है, ये रहा वी स्क्वायर आर और जेड का स्क्वायर है, स्क्वायर का मतलब रूट हट जाएगा, तो ये R square plus omega square L square. दोस्तों आंसर क्या हो गया इसका, सेकंड आपका आंसर हो गया। ठीक है, thank you. Question number thirty three को पढ़ने से पहले पहले तो आप एक करेक्शन कर लो। ये दोस्तों पाई बाई सिक्स आएगा, ठीक है ना, क्योंकि एक object minus pi by six है और एक प्लस पाई बाई सिक्स है, और यही इसकी सुंदरता है क्वेश्चन की। चलो इस क्वेश्चन को आगे बढ़ाने से पहले मैं कुछ थ्योरी की बात आपसे करूं। दोस्तों यदि कहीं प्योर आर लगा हुआ हो, कहीं प्योर एल लगा हुआ हो और कहीं प्योर सी लगा हुआ हो, तो याद करो प्योर आर पे फाई क्या होता है, जीरो, प्योर एल पे फाई क्या होता है, प्लस नाइनटी, प्योर सी पे फाई क्या होता है, माइनस नाइनटी। फाई क्या है, आई और वी के बीच का फेज, जिसको बोलते हैं फेज डिफरेंस। अब एक बात सुनना ध्यान से, ये बड़ा लोचार है, ये वी ये आई, ये आई ये वी। ओ बेटू एंगल यहां भी नब्बे है, यहां भी नब्बे है। अब बता कौन तो प्योर एल है और कौन प्योर सी है, रट्टा मत मार, फंडा करे। धारित्र में धारा आगे होती है, तो यहां धारा आगे है तो ये सी है, ये एल है। और एक बात और सुनना, प्लस नब्बे किसको ले, माइनस नब्बे किसको लें, तो गांठ बांध ले, एंगल या फेज करंट के रेफरेंस में मेजर किया जाता है, करंट के रेफरेंस में मेजर किया जाता है। ये करंट से पीछे है इसलिए इसको माइनस नाइन्टी डिग्री कहेंगे, ये करंट से आगे है इसलिए इसको प्लस नाइन्टी डिग्री कहेंगे। पाली पड़ रही बात तेरे, ये है दोस्तों मूल कहानी। ओके, अब थैंक यू। अब आप क्वेश्चन में आ जाओ। अगला साफ साफ पता लग रहा भाई तेरे सामने आई तो ये है और ई पीछे है, ई पीछे है, इसका मतलब दोस्तों आई आगे है, आई के सापेक्ष पीछे है, तो माइनस में आएगा माइनस पाई बाई सिक्स, न कि प्लस पाई बाई सिक्स। याद करो ये ऑब्जेक्ट चेंज कर दिया था मैंने, ये आंसर नहीं हो सकता, इसका आंसर माइनस पाई बाई सिक्स रहेगा। Okay, thank you dear. Question number thirty four, देखो एक शब्द है क्यू, मुझे नहीं पता आप कैसे पढ़ते हो, मैं तो एक ही बात कहता हूं, टेन फाइव को क्यू कहते हैं यार, पेट फंडा मेरा तो ये मुझे नहीं पता गलत है कि सही है। टेन फाइव को ही हम तो क्वालिटी फैक्टर कहते हैं, और टेन फाइव क्या होता है, Z R X, tan phi होता है एक्स अपॉन आर. दोस्तों एक्स जितना कम होगा, या अपन यूं कहें गुणांक एक्स जितना ज्यादा होगा, आर जितना कम होगा, उतनी क्वालिटी बढ़िया होगी। अब देख ले भाई क्या कहता है, तेरे को क्या चाहिए, बढ़ाना है ना, बढ़ाना है तो क्यू को बढ़ा, आर को घटा। पहला क्या है, हाई एल, ये हो गया, पहले हो गया लो, हाई एल लो आर, बस आंसर आ गया। ये टेक्निकल तो हो सकता है, मुझे नहीं पता है, बट क्वालिटी फैक्टर को हम टेन फाइव कर लेते हैं। थैंक यू तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव उसी बच्चे को सही होता है जिसको ये पता है कि दी गई वैल्यू हमेशा किसमें होती है, आरएमएस में होती है। एसी इंस्ट्रूमेंट वो चाहे एमीटर हो चाहे वोल्टमीटर हो, क्या पढ़ते हैं, आरएमएस पढ़ते हैं, बस वही चीज है। वो कहता है ई की वैल्यू ये है, इतने माइक्रोफेड के संधारित्र पे लगाया तो संधारित्र द्वारा प्रवाहित धारा क्या है, लड़के धारा चाहिए तेरे को, I R M S, V R M S equal to I R M S multiply Z, ठीक है, ओके ओके। आपको क्या चाहिए, I R M S. तो what is I R M S? I R M S है V R M S upon Z. Z क्या होगा, एक्स सी। जेड क्या होगा, यहां पर केवल सी लगा हुआ है ना, आर है ना एल है, तो X C. What is V R M S? दो सौ बीस दो सौ बीस रूट दो नहीं रहे ओ लड़के, पीक का चक्कर नहीं है भैया। अपॉन एक्सएल, एक्सएल क्या होता है? One upon omega C. Hello, XL XC क्या, सॉरी एक्सी क्या होता है? One upon omega C. दोस्तों ओमेगा ऊपर ले जाओ, सी ऊपर ले जाओ, तो ये तेरे सामने क्या आया? दो सौ बीस। व्हाट इज ओमेगा? ये रहा ओमेगा हंड्रेड। व्हाट इज सी? एक माइक्रोफेरेड, दस की घात माइनस छह, तो एक दो तीन कैंसिल आउट कर दो, बाईस मल्टीप्लाई दस की घात माइनस तीन, तो बाईस मल्टीप्लाई दस की घात माइनस मतलब बाईस मिली एम्पियर। आंसर आ गया। सुन ले फिर से रे भैया, आरएमएस ही लेना है, बार बार एक ही बात कह रहा हूं बस। थैंक यू। हाँ डियर, ढंग से पढ़ लो। अगला कहता है एमीटर और वोल्टमीटर रीडिंग क्या है। देखो साफ साफ है, वीएल भी दो सौ और वीसी भी दो सौ, तो ये कॉमन सेंस हो गया कि ये श्रेणी क्रम अनुनाद है। और श्रेणी क्रम अनुनाद में दोस्तों पूरा का पूरा जो सप्लाई है वो किसके सिरों पे आता है? प्रतिरोध पे। कितना है? दो सौ बीस। तो आंसर में दोस्तों क्या आएगा? दो सौ बीस। तो ये नहीं हो सकता और ये नहीं हो सकता, इन दोनों में कोई आंसर होगा। अब करंट, तो करंट की बात ही नहीं है। V R M S, I R M S, Z, फिर सुन लेना रहे, ये एसी इंस्ट्रूमेंट है, क्या नापेंगे? R M S. ओके, तो what is I R M S? V R M S कितना? दो सौ बीस। जब कुछ ना लिखा हुआ हो तो कौन होगा? R M S. और जेड किसके बराबर है? फिर याद कर, जब एक्स एल एक्स के बराबर होते हैं तो जो आर है वो जेड हो जाता है, वो कितना है? सौ, टू पॉइंट टू। ये ले भाई टू पॉइंट टू एम्पियर करंट है और दो सौ बीस volt supply. Okay, thank you. दोस्तों पिछले पांच सात क्वेश्चन में लगातार श्रेणी क्रम अनुनाद आ रहा है, सीरीज रेजोनेंस आ रहा है, तो लो मैं आपको पांच मिनट इसको पूरा पढ़ाई देता हूं यार, पेज खाली कर भाई। देखो दोस्तों हेडिंग है एलसीआर सीरीज रेजोनेंस। आजा भैया, देख डियर, एल सी और आर को जोड़ सीरीज में जोड़ दिया, ये सप्लाई तेरी। ओके डियर, अब पहला पॉइंट ये है, ये सीरीज में है तो दोस्तों जेड की वैल्यू आएगी, ध्यान दे class, R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर। ओके, इसके सिरों पे कितना आएगा रे? वी एल। इसके सिरों पे कितना आएगा? वीसी। यहां पे कितना आएगा? वी आर। तो इसका जो टोटल we बन के निकलता है वो ऐसे आएगा, V R square plus V L minus V C का होल स्क्वायर। ये तो है सीरीज सर्किट। अब मुझे सीरीज को रेजोनेंस में चेंज करना है, मुझे इसको अनुनाद में चेंज करना है। तो दोस्तों अनुनाद की शर्त होती है, अनुनाद की शर्त यह है कि जब एक्स एल की वैल्यू एक्स सी के बराबर हो जाएगी तो ये एलसीआर का सर्किट रेजोनेंस में आ जाएगा, अनुनाद में आ जाएगा। तो देखो पहला पॉइंट, जब एक्स एल एक्स सी के बराबर हो जाएगा तो जेड आर के बराबर हो जाएगा, ये जेड का मिनिमम मान है। क्यों? आर से कम मान किसी सर्किट का हो नहीं सकता। जेड दोस्तों मिनिमम है तो देखो आई मैक्सिमम है, पहला पॉइंट।
श्रेणी क्रम अनुनाद में पहली शर्त एक्स एल एक्स सी के बराबर होता है तो जेड मिनिमम होता है, तो अनुनाद किसमें करंट मैक्सिमम है। अब एक काम कर, एक्स एल एक्स सी के बराबर है तो इधर भी आई से गुणा कर दे, इधर भी आई से गुणा कर दे, क्यों? सीरीज में करंट क्या होगी? सेम। तो तेरा क्या हो गया रे? V L equal to V C, यानी सीरीज में रेजोनेंस है तो वी एल भी वी सी बराबर हो गया, तो वी एल वी सी बराबर हो गया, तो टोटल जो दोस्तों वी जेड है वो किस पे आ गया रे? वी आर पे आ गया। जैसा अभी क्वेश्चन में कराया आपको मैंने, ध्यान से बैठ जा, एल सी आर तीनों को जोड़ दिया सीरीज में एसी के साथ। Z equal to R square plus X L minus X C के स्क्वायर का root, V equal to V R square plus V L minus V C के रूट। शर्त है एक्स एल एक्स सी के बराबर कर दो, शर्त है if you want series resonance तो एक्स एल को एक्स सी बराबर करना होगा, तो जेड का मान आर के बराबर हो गया, ये जेड का मिनिमम मान है, जेड के मिनिमम है तो आई वहां मैक्सिमम, एक्स एल एक्स सी बराबर है। एक काम कर, यहां भी आई से मल्टीप्लाई कर दे, यहां भी आई से, क्यों? क्यों सीरीज में करंट क्या होगी? सेम, चाहे भाई डीसी हो चाहे एसी हो। तो वीएल इक्वल टू क्या हो गया? वीसी। तो वीएल वीसी हो गया, तो वीजेड किसके बराबर हो गया रे? वीआर के बराबर हो गया। बोल हाँ या ना। दोस्त एक बात और सुन, जब एक्स एल एक्स सी के बराबर हो गया तो केवल क्या बच गया रे? आर बच गया, केवल आर बच गया तो कोस फाई इक्वल टू दोस्तों क्या आया? आर बाई जेड। तो आर भी आर, जेड भी आर, ये एक हो गया, ये एक हो गया तो फाई का मान जीरो हो गया, शक्ति गुणांक का मान अधिकतम हो गया। दूसरी बात उल्टा बोलूं, जब केवल आर जुड़ा हुआ है तो अपन जानते हैं आर के सिरों पे, प्योर आर पे फाई कितना होता है? जीरो। प्योर एल पे फाई क्या होता है? प्लस नब्बे। प्योर सी फाई क्या होता है? माइनस नब्बे। यहां एल और सी का असर खत्म हो गया, प्योर आर है तो प्योर आर का फाई क्या है? जीरो, तो कोस जीरो का मान एक हो गया। ये दोस्तों आपके पावर फैक्टर हो गए। तो श्रेणी क्रम अनुनाद के समय सुनो, Z minimum, power factor maximum, current maximum, VL VC के बराबर, वीएल वीसी के बराबर, और दोस्तों वीजेड वीआर के बराबर। क्लियर? यहां तक बात हुई। अब इसका मैं एक अगला हिस्सा दूं। अब दोस्तों इसका मैं ग्राफ खींचता हूं, बड़ा सुंदर सा ग्राफ है। इधर मैं एफ लूं, सबसे पहले मैं आर के साथ ग्राफ खींचूं तो आप जानते हो आर का एफ से कोई संबंध नहीं होता है। अब मैं ग्राफ खींचूं एक्स एल के साथ तो आप जानते हो एक्स एल क्या होता है? Omega L. ये ग्राफ किसका आ गया दोस्तों? एक्स एल का। अब यदि मैं एक्स सी के साथ ग्राफ खींचूं वो क्या होता है? ओमेगा सी। तो ये ग्राफ दोस्तों आपका ऐसा आ गया। ये लो डियर, ये वो बिंदु हो गया रे, ये वो बिंदु हो गया जहां एक्स एल एक्स सी के बराबर हो गया। ये सीरीज रेजोनेंस की कंडीशन हो गई। और दोस्तों तो ग्राफ किसके साथ है? आर के साथ हो गया, एक्स एल के साथ हो गया, एक्स सी के साथ हो गया। ओके डियर, और यदि इसको मैं जेड के साथ खींचूं तो आप जानते हो यहां जेड का मान न्यूनतम होता है, और ये, ये ग्राफ किसके साथ हो गया, जेड के साथ। यदि अब ग्राफ में आई के साथ खींचूं तो दोस्तों यहां पर आई का मान क्या होगा, मैक्सिमम है। तो ये दोस्तों आपका ऐसा आई का ग्राफ आ गया, ये आई का ग्राफ है। दिस इज एफ आर, ये रेजोनेंस आवृत्ति है, ये फ्रीक्वेंसी है, ये अनुनाद आवृत्ति है। ये किसका ग्राफ है, जेड का। किसका ग्राफ है, आई का। ये दोस्तों शानदार एक झोपड़ी बन जाती है, पूरी दुकान लपेट दी। और मैं इसको एक बार वापस से मिटा के देख तेरे को बना के दिखाऊं, एग्जाम में बहुत बार आया हुआ है। एक लाइन ये, एक लाइन ये, माफी चाहता हूं कलर चेंज करेंगे क्योंकि कलर बोर्ड पे दिखता नहीं साहब। एक लाइन ये आर के साथ, एक लाइन ये एक्सएल के साथ, एक लाइन ये एक्सी के साथ। लड़के इधर आ जा, अब इसको ब्लैक कलर में कर ले। देख इसको बोलते हैं रेजोनेंस फ्रीक्वेंसी। माना कि ये 600 है तो वो कहता 700 हर्ट्ज पे सर्किट की प्रवृत्ति क्या होगी, 500 हर्ट्ज पे सर्किट की नेचर क्या होगी। इसे Best ऑफ माय क्लास। दोस्तों 600 यदि अनुनाद आवृत्ति है तो अनुनाद आवृत्ति के समय इस सर्किट की नेचर है रेजिस्टिव, प्रतिरोधात्मक है। पर 700 कर दो तो कट मारो, देखो कट मारोगे तो XC का मान तो यहां ये है कम और XL का मान ज्यादा है, इसकी प्रवृत्ति होगी L। और यहां कट मारो तो दोस्तों ये C, तो कहने का मतलब है एक मेरा फंडा है C R L। यदि अनुनाद आवृत्ति 600 है तो वहां R है 7 पे ये L हो जाता है, 500 पे C हो जाता है। ये हमारी फंडा है CLC का, carrier line coaching, carrier line coaching, यानी कैरियर पहले आता है, लाइन बाद में आती है। ये दोस्तों 96 का बड़ा फंडा, 96 24 साल पुराना फंडा है। यानी अनुनाद आवृत्ति पे परिपथ की नेचर होती है रेजिस्टिव, ज्यादा पे इंडक्टिव और कम पे कैपेसिटिव। ओके डियर, आजा आगे चल। अब दोस्तों इसमें एक शब्द आता है हाफ पावर फ्रीक्वेंसी, अर्धशक्ति आवृत्ति क्या होती है। चल भीड़ू इस पे भी आजा। ये देख, ये तेरी अनुनाद आवृत्ति है, ये तेरी करंट जो हो पीक है वो किसके बराबर है रे, आई नोट के बराबर है। इस पे डियर एक कट मार ले, आई नोट बाई रूट टू पे, यहां कोई कट मारेगा तो इससे एक फ्रीक्वेंसी जुड़ी हुई है, इससे ये एफ वन है, ये एफ टू है, इस पे भी पावर आधी होगी, यहां पावर आधी होगी, इसको बोलते हैं हाफ पावर फ्रीक्वेंसी। और दोस्तों इनका जो डिफरेंस है इसको हम डेल्टा एफ कहते हैं, इसको बोलते हैं बैंड चौड़ाई, F two minus F one. Okay dear, ये नाद आवृत्ति है, ये बैंड चौड़ाई है, इसको बोलते हैं हाफ पावर फ्रीक्वेंसी। ये वो आवृत्तियां हैं जिसपे शक्ति आधी हो जाती है। ये पूरा पढ़ा दिया। और सीरीज रेजोनेंस जो है वो आप जानते हो दोस्तों वोल्टेज को मल्टीप्लाई करता है, करंट तो सेम होती है, इसलिए बोलते हैं विभव परिवर्तक है। और सेम बात आप लाओ समानांतर अनुनाद पे, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, सब कुछ वैसा रहेगा, बस केवल एक फर्क पड़ेगा, क्या, जहां आई मैक्सिमम है वहां आई मिनिमम हो जाएगा, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। Thank you.
अब मैं आपको थर्टी सेवन क्वेश्चन करा दूं, कर लो, बच्चों का खेल हो गया। क्या कहता है यार, वोल्ट मीटर का पाठ्यांक अनुनाद आवृत्ति शून्य है, कौन से का? वी फोर का एल यार, क्यों? V, V one V two के बराबर है, ये बराबर है जीरो, वी फोर का आंसर है। तो क्या बताऊं, सिंपल हो गया, बच्चों का खेल हो गया। Thank you. Thirty eight फिर बच्चों वाला है, वी की वैल्यू ये है हंड्रेड साइन सौ पाई टी को सौ पाई टी। लड़के ये कोई क्वेश्चन नहीं होती ऐसी रहे। ओ लड़के दो बाहर पच-, पचास बाहर ले, दो को अंदर ले, टू साइन सौ पाई टी कोस हंड्रेड पाई टी। लड़के याद कर, two sine theta cos theta sine two theta. तो दोस्तों हकीकत में समीकरण बताऊं क्या है ये, फिफ्टी साइन टू थीटा दो सौ पाई टी। मत गलती मत करना रे भैया, ये है v equal to सौ साइन सौ। तो भैया पचास को बाहर ले लिया, अंदर दो रखा, तो two sine theta cos theta, two sine theta cos theta क्या बनता है बेटा जी, साइन टू थीटा। तो ये v equal to fifty sine दो सौ पाई टी है। एक बार भैया खाली कर ले तो ये क्या बना रहा है, खाली कर ले पूरा, खाली ये बना v equal to पचास साइन दो सौ पाई टी है। इसकी तुलना कर ले, v equal to V naught sine two pi F T. यदि ओमेगा होता तो तुलना ओमेगा से कर देता, बस अब मेरे सामने सामने है, मुझे नहीं पता क्या पूछ रहा हूं, पूरी बात निकाल दूं। वी नोट का मान तो ये आ गया और टू पाई एफ टी की वैल्यू है दो सौ पाई टी। देख पाई से पाई काट दे, टी से टी काट दे, यानी इसमें एफ का मान हंड्रेड है। ये ले आजा क्वेश्चन में आजा भैया। क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन कहता है स्रोत की शिखर वोल्टता सौ है ना, शिखर वोल्टता पचास है, बिल्कुल सही है। आवृत्ति पचास है ना भाई, आवृत्ति इसकी हो गया। तो दोस्तों आंसर क्या हो गया इसका, सेकंड हो गया। ओके थैंक यू दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन जो है ना, इसको फिर, फिर, फिर सुन लो। कहीं भी प्योर आर हो तो फाइव जीरो होगा, प्योर एल हो तो फाइव प्लस नाइनटी होगा, प्योर सी हो तो माइनस नाइनटी होगा। अब प्योर नहीं है, कैसे नहीं है आप देखो, इस इक्वेशन में तो कुछ नहीं है। और दोस्तों आप एक बार देखें तो तसल्ली से थोड़ा सा, और इस इक्वेशन में आप क्या देख रहे हैं, यहां कुछ नहीं है, यहां प्लस फोर्टी फाइव है आई में, तो आई आगे है, आई कितना आगे है, फोर्टी फाइव आगे है, नाइनटी आगे नहीं है। इसका मतलब सी तो पक्का है पर प्योर सी नहीं है। इस सर्किट में दोस्तों हकीकत में बताऊं क्या है, आरसी है या एलसीआर। एलसीआर तो वैसा होना ही होना है। अब ये कहता गलत बात बताओ, वो कहता बक्से के अंदर एक संधारित्र अवश्य होगा, सही, बिल्कुल सही बात है। बक्से के अंदर एक प्रेरण कुंडली अवश्य, ना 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 ना, कोई अवश्य नहीं है रे, केवल आरसी हो सकता भैया। इसलिए दोस्तों आपका सेकंड स्टेप है वो गलत हो गया। एक बार खाली करना पेज दोस्तों, ये बहुत प्यारा प्रश्न बनता है। देखो जैसे ए ये आप तो चलो ये बताओ मेरे को, आई वी और वी आई। आई वी यहां आर एल है, वी आई यहां आर सी है। प्योर सी होता तो नब्बे आगे होता, नब्बे आगे नहीं तो सी के साथ आर जोड़ दो। प्योर एल होता तो नब्बे आगे होता, आर जोड़ दो। Clear, thank you. Question forty देखो, पाई रूट थ्री ओम प्रतिरोध है, इसके साथ एक एल जोड़ दिया, ईएमएफ और धारा के बीच थर्टी डिग्री एंगल है, फ्रीक्वेंसी फिफ्टी हर्ट्ज है। मैंने कहा ना मास्टर, मास्टर चाबी है मेरे पास तो भैया, मास्टर चाबी है, भूलता नहीं मैं, जीरोक्स अपन फिट फंडा है। अब तू खुद जानता, देख तू जेड के चक्कर में पड़ी मत यार, अपन टेन फाइव की बात कर रहे, tan phi equal to X upon R. मैं क्यों जेड निकालूं, मैं लूंगा नहीं जेड, मैं क्यों साइन फाइव लूं, मैं क्यों कोस फाइव लूं। टेन तीस, टेन तीस का मान क्या होता है, वन बाई रूट थ्री। बस मुझे क्या पूछ रहा है अगला यार, मेरे को अगला एल की वैल्यू पूछ रहा है। एल क्या होता है, एक्सएल, एक्सएल क्या होता है, ओमेगा एल, तो omega L upon R one by root three. खाली करना पेज भैया। तो दोस्तों ओमेगा क्या होता है, two pi F L R equal to one by root three. बस बस डियर, एफ चाहिए तो देख आर ऊपर ले जा, ये रूट थ्री नीचे है, टू पाई नीचे है और सॉरी एल चाहिए अपने को, और आपका एफ नीचे है। बस बस आजा क्वेश्चन में आजा, आर की वैल्यू हो रही है, देखो आर हो रहा पाई रूट थ्री, वापस आजा, आर क्या है पाई रूट थ्री, ये रूट थ्री, ये टू पाई, एफ क्वेश्चन वापस आ, एफ क्या है फिफ्टी, वापस आजा, ये तेरा फिफ्टी, देख पाई रूट थ्री, पाई रूट खड़ गया, एक बट्टा सौ आंसर आ गया। आजा एक बट्टा सौ, अब एक बट्टा सौ, एक बट्टा सौ का मतलब क्या हो गया पॉइंट जीरो वन हेनरी, क्या फर्क पड़ता है। ओके थैंक यू. देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन जो है ना, यहाँ दो क्वेश्चन बनाता हूँ आपको मैं। ये कहता है एक एसी वोल्टेज सोर्स से वेरिएबल एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा है, फ्रीक्वेंसी चेंज हो रही है, फिक्स्ड एम्पलीट्यूड we है, सीरीज में कैपेसिटर जुड़ा हुआ है, एक बल्ब है, आर लगा हुआ है, ओमेगा बढ़ाएं, एक बार खाली करना। देखो सीधी सी बात है, ये ऐसा है, ये कोई बल्ब है, इसके साथ आर भी लगा हुआ है, सी भी लगा हुआ है और ये आपकी सप्लाई लगी हुई है। देखो डियर, हम जानते हैं चमक जो है डिपेंड किस पे करती है, करंट से करती है, तो वी तो सेम रहेगा, हमें करने की बात ही नहीं है। अब अपन जानते हैं दोस्तों जी, आई बढ़ेगा तो चमक बढ़ेगी, सीधी सी बात है। और आई दोस्तों जब बढ़ेगा कब, जब जेड घटेगा। और जेड कब घटेगा, तो जेड दोस्तों यहां एक्चुअल में क्या है, यहां Z R square plus one omega C का होल स्क्वायर, क्योंकि यहां केवल सी जुड़ा हुआ है। तो अब सुनो, ओमेगा कम करेंगे, अगला क्या पूछता है क्वेश्चन में आए, अगला साहब कहता है जब ओमेगा बढ़ा रहे, आजा ओमेगा बढ़ा रहे हैं, ये बढ़ा तो ये घटा, ये घटा तो जेड घटा, जेड घटा तो आई बढ़ी, बल्ब की चमक बढ़ गई। ओके, अब क्वेश्चन में आ जाए एक मिनट, क्या कहता है, बल्ब की चमक बढ़ गई, बल्ब की चमक बढ़ गई। लेकिन दोस्तों यदि सी की जगह एल जोड़ दे तो ठीक उल्टा हो जाएगा, तो एक्सएल इक्वल टू क्या होता है, ओमेगा एल होता है। वहां ओमेगा बढ़ाओगे तो एक्स बढ़ेगा, एक्स बढ़ेगा, जेड बढ़ेगा, जेड बढ़ेगा, आई घटेगी, आई घटेगी तो चमक घटेगी। क्लियर। केवल आर जुड़ा हुआ हो ओमेगा से कोई संबंध नहीं है, क्यों आर का ओमेगा से लेना देना ही नहीं है। Thank you दोस्तों। 42 क्वेश्चन जो है ना, देखो इसका अपन करें डेरिवेशन तब तो बहुत लंबा है, जो तो आपको पूरी साल पढ़ा दिया टीचर्स ने या पढ़ लिया होगा, खाली करना। मैं तो एक सिंपल बताता हूं दोस्तों, ये कोई एक छड़ है और इस अक्ष के प्रति आप इसको ऐसे घुमाते हो, माना यहां कोई क्रॉस चुंबकीय क्षेत्र है, ये बिंदु आपका ओ है, ये बिंदु आपका ए है, इसके लंबाई माना कि एल है और ये किसी ओमेगा कोणीय वेग से घूम रही है, तो ओ और ए जो किनारे हैं उनके बीच इंड्यूस्ड वोल्टेज होगा B omega L square by two. सीधी सी बात, B omega L square by two, याद कर ले भाई ये। Thank you. ठीक है डियर, एल लंबाई की छड़ है, एक किनारे से खाली करना पेज, यहां से इसको टांग दिया, एल इसकी लंबाई है, बी यहां की इंटेंसिटी है और ओमेगा कोणीय वेग से घूम रही है। ओके, अब आ जाओ क्वेश्चन में। क्वेश्चन क्या कहता है डियर कि इस सी बिंदु पर जो है तो सी और बी के बीच क्या है, तो देख लड़के ए और बी के बीच ऐसे कर, ये ए है, ये सी है, ये बी है, तो मैं आपके लिए पूरी बात कर दूंगा दोस्तों। तो VB माइनस सीवीए क्या है, देख VB माइनस सीवीए क्या है, B omega L square by two, और VC माइनस सीवीए क्या है, VC माइनस सीवीए क्या है, B omega L by two का होल स्क्वायर। बस, तो तेरे सामने यार ये क्या हो गया, चार आठ, तो एक बट्टा दो माइनस एक बट्टा आठ, सीधी सी बात, एक बट्टा दो माइनस एक बट्टा आठ, एक बट्टा दो माइनस एक बट्टा आठ, आठ लोग तुम ले ले यार, ये चार माइनस एक देख तीन बट्टा आठ एरा, तीन बट्टा आठ एरा, तीन बट्टा आठ बी ओमेगा एल स्क्वायर। अच्छा क्वेश्चन है भैया दोस्तों, याद कर लो, एल लंबाई की छड़ को बी इंटेंसिटी वाले फील्ड में ओमेगा एंगुलर स्पीड से घुमाते हैं तो उसके किनारों के बीच इंड्यूस्ड वोल्टेज है B omega L square by two. Okay, thank you. यूं कह सकता हूं दोस्तों, एक बहुत अच्छा क्वेश्चन करने जा रहे हैं, मन से बैठ जाओ। तो क्या कहता है, ये कोई कोयल है, मतलब लूप है, नॉट कोयल, एक बैटरी लगी हुई है और ये एक आपकी पूरी लूप होगी। एरिया कितना है, वन मीटर स्क्वायर, इसका आर कितना है, फाइव ओम। ये कहता है कि यार ये जो बी है वो टेन टेस्ला पर सेकंड की दर से घट रहा है, घट रहा है तो दोस्तों यहां एक नया इंडक्शन आ जाएगा, एक नया ईएमएफ आ जाएगा, कितना, E इक्वल टू आप जानते हो A dB by D T. A बाहर क्यों निकाल लिया, एरिया क्या है कांस्टेंट, डी बाई डी क्या है टेन, तो कोई माइनस था तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, तो दोस्तों यहां टेन वोल्ट की बैटरी पैदा हो गई। लेकिन आप जानते हो कारण का विरोध करती है, कारण का विरोध करती है, इसका इसके सामने ये लो, ये, ये, ऐसे खड़ी कर दो यार, माइनस के सामने माइनस खड़ी कर दो, फिर भारी कौन पड़ा रहा है थर्टी वोल्ट। तो पहली बात तो करंट बहेगी इसमें क्लॉकवाइज, आंसर क्लॉकवाइज होगा, ये तो नहीं हो सकता। कितनी होगी, तो तीस के सामने दस खड़ी होगी, बीस बचा, आर का मान पांच है, चार एम्पियर, आंसर आ गया दोस्तों। समझ लो बहुत आसान है भाई। इंडक्शन हुआ, टेन वोल्ट की बैटरी बनी, सर्किट वही है क्योंकि म्यूचुअल सर्किट है, सॉरी सेल्फ इंडक्शन है, उसी कुंडली में है, सामने खड़ा कर दिया, सामने खड़ा कर दिया ऐसे बीस Current. Okay, thank you. Question 44, एक क्वेश्चन पहले भी ऐसा आया तो पूरी बात सुनते हैं। यदि किसी खुली कुंडली, लड़के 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 खुली कोयल है तो इंड्यूस्ड करंट तो जीरो होगी रहे, तो या तो ये आएगा ये आएगा, भूल गलती मत कर देना, ओपन कोयल है, इसे केवल ई निकालना है। फाई का मान दिया हुआ है, आर का मान दिया, आर की जरूरत ही नहीं है पड़ेगा यार, करंट की बात ही नहीं करनी आपको, तो केवल टी निकाल, टी थ्री सेकंड पे दोस्तों ई निकालना। आ जा भैया, E equal to D phi by D T, सीधा कर दे यार, ये ले four T plus four, T का मान क्या है बारह, बारह चार सोलह, ये तेरा सोलह, चिन्ह किसका आएगा माइनस का, आंसर आ गया ले। यदि दोस्तों ये क्लोज लूप होता तो फिर अपन आगे आई और निकालते, तो क्या करते पॉइंट पांच का भाग देते, आंसर बत्तीस आ जाता। ध्यान देना, ये सर्किट बंद कर देगा तो आंसर क्या हो जाएगा इसका फोर्थ हो जाएगा। Thank you दोस्तों, आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन, Physics Punch का आखिरी क्वेश्चन, फिजिक्स का पंच वो चीज जिसने बहुत डिमांड क्रिएट कर रखी है बच्चों के बीच। करें शुरू, आ जाओ। आखिरी क्वेश्चन, बहुत खुशी हो रही है, आज 14 जुलाई को पंच के यज्ञ में पूर्ण आहुति दी जा रही है और उसके बाद एक नई चीज आपके बीच लेके आ रहे हैं। करीब 500 क्वेश्चन का एक, 500 क्वेश्चन कहें या 500 पॉइंट कहें, 500 पॉइंट, कमिटमेंट कर रहा हूं आपसे, 500 पॉइंट बना के फिजिक्स के 8 8 7 7 10 10 मिनट की वीडियो बना के आपको डालेंगे, जो बहुत काम आएंगे इस साल, या जो भी आपके जूनियर सिस्टर ब्रदर्स हैं सबके काम आएंगे। बहुत प्यारी सी बात आपसे करेंगे, देखो वापस स्टार्ट करेंगे उसको 20 जुलाई से। आ जाओ जी, क्या कहता दोस्तों, अगला कहता है circular coil of self induction L is made by a constant length wire, its number of turns max triple. देखो डियर, अगला एल कहता है, देखो एल का फॉर्मूला होता है mu zero N square pi R by two. इसमें जैसे लड़के को लगता है कि आपने इसके घेरों की संख्या 3 कर दी तो लड़का कहता 3 3 9 और आंसर 9 कर देता है। लेकिन दोस्तों याद रखो ये वही वायर है, इसी वायर से एक घेरा बनाओगे बड़े बनेंगे, 3 घेरे बनाओगे तो घेरों की दोस्तों रेडियस वन थर्ड हो जाएगी, तो एन तो स्क्वायर आएगा बट are है वो आर बाई एन हो जाता है, तो यहां तो 3 3 9 आएगा, बड़ी आर बाई 3 आएगा, तो दोस्तों केवल 3 बचेगा ध्यान चीज का, क्योंकि उसी वायर से 3 लूप बनाए तो लूप नंबर ऑफ टर्न तो 3 गुने हो गए, लेकिन दोस्तों रेडियस तो 1/3 होगी ना, तो ये 1/3 हो जाएगा, ये 3 3 9 अपॉन 3, आंसर आ गया 3 आई। ओके thank you. Okay बच्चों ठीक हो, तो physics punch complete, chemistry punch complete, 2013 से 19 के NEET के previous paper topic wise complete, और अतिशीघ्र ही मैंने कहा ना करीब 500 पॉइंट बना के 5-5 मिनट 6-6 मिनट इस तरह की वीडियो बना के डालेंगे। एक पॉइंट उठाया सोल्ड किया, पॉइंट उठाया सोल्ड किया। देखो वाहिगुरु की क्या मेहर रहती है आप और मेरे ऊपर कि क्या अच्छा, कितना अच्छा मैटर हम दे पाते हैं, आप ले पाते हैं। ओके, फिर से आप सबको शुभकामनाएं। 13 सितंबर आपकी हो, ठोक के आना है, फोड़ के आना है। Thank you, जय CLC.